Audio Jungle. Audio Jungle.
तो हेलो कॉमरेड्स, ये हमारे इंडियन पॉलिटी का प्रैक्टिस वीडियो है प्रैक्टिस वीडियो है और इस वीडियो में हम 2018 से 2016 तक के सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। एक्चुअली एक प्रॉब्लम हो गई थी फ्रेंड्स, अभी अभी मैंने इस पेपर के आधे से क्वेश्चन, आधे से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस किए, ठीक है ना, सॉल्व किए, लेकिन तभी पता चला कि रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गई है। इससे मुझे फिर से रिकॉर्ड करना पड़ रहा है, तो थोड़ा काम काम बढ़ गया फ्रेंड्स। तो कॉमरेड, मैं इस रिकॉर्डिंग को जल्दी जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा और एक या एक घंटे या आधे घंटे के, एक घंटे से ज़्यादा के आसपास ये वीडियो रहने वाला है और जितने भी क्वेश्चन उस टाइम में हो सकेंगे हम जल्दी जल्दी डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। किसी भी एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन से हम बचेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। एक्चुअली हिस्ट्री नहीं, पॉलिटी का पॉलिटी का प्रैक्टिस वीडियो है, ठीक है ना। पॉलिटी के क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। कहीं कहीं पे गलती से अगर हिस्ट्री का क्वेश्चन या कोई क्वेश्चन पेस्ट हो गया होगा इकोनॉमी का भी, तो हम उसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए कॉमरेड से स्टार्ट करते हैं जल्दी से, ठीक है ना। जैसे हमारा ये लगता है पहला क्वेश्चन ही हमारा हिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं, थोड़ा जूम करते हैं, बार चेक करते हैं फ्रेंड्स रिकॉर्डिंग चल रही है कि नहीं, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। रिकॉर्डिंग चल रही है, ठीक है ना। चलिए पहला जो हमारा क्वेश्चन है, भारत क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1858 के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। तो भारत सरकार अधिनियम 1858 कब आया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आया था। तो इसमें क्या क्या बातें कही गई? ब्रिटिश राज्य ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत पर संप्रभुता ग्रहण कर ली। तो सही बात है, जो ब्रिटिश का शासन था उसने ईस्ट इंडिया कंपनी से संप्रभुता छीन ली, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा ऑप्शन वन करेक्ट है। ब्रिटिश संसद ने भारत के शासन के लिए, तो ब्रिटिश संसद ने पहली बार भारत के शासन के लिए कानून बनाया था, ये भी करेक्ट है। यह अधिनियम देश के प्रशासन में बिना किसी लोकप्रिय सहभागिता वाले निरंकुश साम्राज्यिक नियंत्रण के सिद्धांत से अधिशासित था। इसका मतलब ये है कि जो भारत के लिए ब्रिटिश शासन अधिनियम 1858 के बाद जो भारत के लिए नियम बनाए गए उनमें भारतीयों से कुछ पूछा नहीं गया, वो केवल ब्रिटिश के संसद के द्वारा डिसाइड किया गया, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन भी करेक्ट है। तो यह इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option C is the correct answer for this question. One two three तीनों ऑप्शन करेक्ट है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। अब देखिए इंडियन काउंसिल एक्ट बोल रहा है तो क्वेश्चन से ही आप इसके आंसर को आइडेंटिफाई कर पाओगे। इंडियन काउंसिल एक्ट मतलब जो गवर्नर जनरल का काउंसिल था, इंडियन को भी शामिल किया जाएगा, तभी ना वो इंडियन काउंसिल एक्ट होगा, ठीक है ना। चलिए देखते हैं, इस अधिनियम ने गवर्नर जनरल की शासी परिषद मतलब काउंसिल में गैर सरकारी सदस्यों को सम्मिलित कर लोकप्रियता का एक पुट डाल दिया। तो गैर सरकारी सदस्य मतलब भारत के जो सदस्य थे वो गैर सरकारी सदस्य, तो उनको शामिल किया गया, तो ऑप्शन वन करेक्ट है।
सदस्यों का नाम निर्दिष्ट किया जाता था तथा उनके कार्यों को अनन्य रूप से उन विधायी प्रस्तावों के विचार तक सीमित कर दिया गया था जो गवर्नर जनरल द्वारा के समक्ष रखे जाते हैं। एक्चुअली क्या था, उनको काउंसिल में तो शामिल कर लिया गया, लेकिन अगर गवर्नर जनरल ने कोई प्रस्ताव पारित कर दिया, ठीक है ना, तो वो उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते थे, ठीक है ना, तो वो केवल उसको देख के हाँ हामी भर सकते थे, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, ये भी हमारा करेक्ट है। उन्हें कोई प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं था, तो कहने का मतलब ये है, तो ये ऑप्शन टू भी करेक्ट है। गवर्नर जनरल के पास विधायी शक्ति नहीं थी, तो ये तो गलत है भाई। गवर्नर जनरल के पास शक्ति थी, ठीक, विधायी शक्तियाँ, ठीक है ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, option one and two correct है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। संघ की लेखाओं के संबंध में भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की लेखा परीक्षा प्रतिवेदनों प्रतिवेदनों को किसे प्रस्तुत किया जाता है? मतलब कैग जो है, controller auditor general of India है, वो अपनी वो अपनी ऑडिटिंग की रिपोर्ट किसे किसे प्रस्तुत करता है? तो वो राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है, ठीक है ना। ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा राज्यपाल की शक्तियों से संबंधित नहीं है? तो देखिए, राज्यपाल को महाधिवक्ता की नियुक्ति की शक्ति प्राप्त है, मतलब वह नियुक्ति कर सकता है। राज्य विधानसभा को बुला सकता है, स्थगित कर सकता है और भंग कर सकता है। दंडों के लिए क्षमा, प्रतिलंबन, विराम अथवा प्रतिहार प्रदान करने की शक्ति है। याद याद रखिएगा फ्रेंड्स, राज्यपाल को भी ये शक्तियां हैं, लेकिन राज्यपाल को किसी के प्राण दान देने की शक्ति नहीं है, मतलब राज्यपाल किसी के फांसी की सजा माफ नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो ये शक्ति छोड़ के बाकी सभी शक्तियां हैं। ये भी ऑप्शन हमारा पार्शियली करेक्ट है, लेकिन देखिए राज्यपाल के पास कोई सैन्य शक्तियां नहीं है, याद रखिएगा। अगर आपको राजनयिक में डाउट हो रहा है तो आप इतना ध्यान रखिए कि राज्यपाल के पास कोई सैन्य शक्ति नहीं है, तो ऑप्शन ए रॉन्ग हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। संसद में प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है ना। संसद के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? राज्य के मामलों पर चर्चा करना, तो देखिए संसद राज्य के मामलों पर चर्चा नहीं करती, संसद हमारे जो नेशनल इशू के मामले हैं उन पर चर्चा करती है, लेकिन राज्य के मामले पर चर्चा तभी करेगी जैसे मान लीजिए दो राज्यों के बीच विवाद हो गया और वो नेशनल इशू बन गया, तभी वो राज्य के मामलों पर चर्चा करेगी, बाकी संसद राज्य के मामलों में चर्चा नहीं करती। तो विदाउट बिना पढ़े हम इसको आगे ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें अपना राइट आंसर मिल मिल गया है। Option A is the correct answer for this question. निम्नलिखित में से भारत के निर्वाचन आयोग के कार्यों और शक्तियों के अधीन नहीं है, मतलब ये जो नीचे सेंटेंस लिखे हुए हैं, नीचे जो स्टेटमेंट लिखे हैं, तो इसमें आपको फाइंड करना है कौन से निर्वाचन आयोग के अधीन नहीं है। ठीक है, निर्वाचक नामावली की तैयारी का अधीक्षण निर्देश, तो ये तो होगा भाई, निर्वाचन आयोग हमारा यही काम करता है। संसद के प्रत्येक राज्य की विधानसभा के निर्वाचन को कराना, संसद के प्रत्येक राज्य, तो ये भी करेक्ट है। संसद में, संसद का जो चुनाव होता है पार्लियामेंट के जो प्रत्येक राज्य का।
विधानसभा का निर्वाचन होता है वो भी हमारा निर्वाचन आयोग कराता है। राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के पदों के निर्वाचन का कराना ये भी सही है। निर्वाचन आयोग की सौंपे गए कार्यों के निष्पादन में सहायता करने के लिए क्षेत्रीय आयुक्तों की नियुक्ति करना। देखिए निर्वाचन आयुक्त, निर्वाचन आयोग क्या करता है, वो किसी आयुक्त की नियुक्ति नहीं करता, याद रखिएगा, नियुक्ति नहीं करता, वो केवल निर्वाचन से रिलेटेड ही काम करेगा। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा, रॉन्ग हो जाएगा। इस क्वेश्चन के लिए जो correct answer option D is the correct answer for this question. अगले प्रश्न पे चलते हैं। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में कौन सा मापदंड आवश्यक नहीं है? मतलब कौन सा योग्यता अगर आपके अंदर नहीं होगी तब भी आप उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बन सकते हैं, ठीक है ना। उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कम से कम पाँच वर्ष, ठीक है ना, तो किसी भी हाई कोर्ट का न्यायाधीश हो और आपको पाँच वर्ष का अनुभव होना, ये तो ये भी करेक्ट है। किसी उच्च न्यायालय के अधिवक्ता के रूप में अगर आप किसी उच्च न्यायालय में अधिवक्ता हैं तो उस कंडीशन में आपको दस वर्ष का अनुभव होना आवश्यक, ठीक है ना। चलिए ये भी करेक्ट है। राष्ट्रपति की राय में एक काफ़ी प्रतिष्ठित न्यायविद, मतलब आपको कानून का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, ये भी करेक्ट है। सब जुडिशियल मजिस्ट्रेट के रूप में, अब देखिए कोई भी अगर आप सब सब जुडिशियल मजिस्ट्रेट है तो उस कंडीशन में आपको ये हमारा जो ऑप्शन डी है यह योग्यता के लिए कंडीशन नहीं है, ठीक है ना। सब जुडिशियल मजिस्ट्रेट नहीं लिखा गया है कहीं अपने संविधान में, ठीक है, ये योग्यता नहीं होनी चाहिए। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। रॉन्ग स्टेटमेंट है और हमें रॉन्ग स्टेटमेंट ही फाइंड करना था। अगले प्रश्न पे चलते हैं एक सौ छह, निम्नलिखित में कौन सा एक मुख्यमंत्री के कर्तव्यों में नहीं है? मुख्यमंत्री का कर्तव्य तो राज्य के मामलों में प्रशासन से परिषद के सभी निर्णयों और विधायन के प्रस्तावों को राज्य के राज्यपाल को संसूचित करना, तो सही बात है कि ये हमारे मुख्यमंत्री का काम है कि जो भी वो काम कर रहे हैं वो राज्यपाल को, ठीक है ना। राज्य के प्रशासन के संबंध में राज्यपाल द्वारा चाही गई सूचना और विधायन के प्रस्तावों को उपलब्ध कराना, तो ये भी करेक्ट है। और अगले ऑप्शन पे चलते हैं, मासिक प्रतिवेदन में राज्य शासन से संबंधित मंत्री परिषद के सभी निर्णयों को राष्ट्र, देखो जो हमारा मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर है, वो कभी भी राष्ट्रपति को किसी भी राष्ट्रपति को सूचना नहीं देता, ठीक है ना। राष्ट्रपति को सूचना कौन देगा? हमारा गवर्नर देता है। ये हमारा ऑप्शन सी रॉन्ग हो जाएगा। जो हमें रॉन्ग स्टेटमेंट डिफाइंड करना था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला, अगले को पढ़ने की जरूरत नहीं है, अगर आपको इन्फॉर्मेशन की जरूरत है तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक। जैसे अगर आप पढ़ना चाहें तो यदि राज्यपाल ऐसा चाहे तो कि, ऐसे किसी भी मामले को जिस पर किसी मंत्री द्वारा निर्णय लिया गया है किंतु मंत्री परिषद द्वारा विचार नहीं किया गया, मंत्री परिषद के विचारार्थ प्रस्तुत कर सकता है, तो ये भी सही करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर वन जीरो सेवन, निम्नलिखित में से किस, किसे राज्यों में विधानमंडल का भाग नहीं? विधानमंडल में कौन से, कौन कौन से लोग सम्मिलित, जैसे हमारे पार्लियामेंट में राष्ट्रपति होते हैं, हमारी लोकसभा और राज्यसभा, ये तीनों मिलकर पार्लियामेंट बनते हैं। उसी प्रकार विधान मंडल में हमारे राज्यपाल होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है ना। मुख्यमंत्री विधानमंडल का भाग नहीं होता, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति के बारे में निम्नलिखित में से क्या कथन सही नहीं है? रॉन्ग है अध्यादेश जारी करने से रिलेटेड। तो आप बताइएगा फ्रेंड्स, राज्यपाल कौन से आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करता है? आर्टिकल 213, ठीक है ना। एक विवेकाधीन शक्ति नहीं है। देखिए अध्यादेश जारी करना एक विवेकाधीन शक्ति है, ठीक है ना। अध्यादेश जारी करना एक विवेकाधीन शक्ति के अंतर्गत आता है। ऑप्शन ए ही हमारा रॉन्ग हो, बाकी ऑप्शन हम पढ़ सकते हैं। राज्यपाल किसी भी समय अध्यादेश को वापस ले सकता है, ये भी करेक्ट है। अध्यादेश की शक्ति का प्रयोग तभी किया जा सकता है जब विधानमंडल सत्र में नहीं, ये भी करेक्ट है। अध्यादेश को जारी घोषित करने के लिए मंत्रियों की सहायता और सलाह की आवश्यकता नहीं होती, ये गलत है, ये गलत है। तो एक्चुअली इसमें हमें गलत स्टेटमेंट फाइंड करना है, तो यह एक विवेकाधीन शक्ति नहीं है, ठीक है ना, ये करेक्ट है। जो ऑप्शन अभी मैंने जल्दी जल्दी में गल, गलती किया था, तो जब जब मैंने पूरे ऑप्शन पढ़े तब मुझे अपनी गलती का पता चला, ठीक है ना। ये क्या बोल रहे हैं कि विवेकाधीन शक्ति नहीं है। राज्यपाल जो अध्यादेश लाएगा वो कभी अपने विवेक पे नहीं ला सकता, ठीक है ना, कि अगर उसे लग रहा है तो वो अध्यादेश ला देगा, नहीं। अध्यादेश वो कब लाएगा? मंत्रिपरिषद, अध्यादेश हमेशा मंत्रिपरिषद की सलाह पे ही बुलाया जाता है, याद रखिएगा। जो आपका अध्यादेश है हमेशा मंत्रिपरिषद की सलाह पे बुलाया बुलाया जाता है, तो एक विवेकाधीन शक्ति नहीं है, ठीक है ना, एक विवेकाधीन शक्ति नहीं है, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट ए भी करेक्ट है, ठीक है ना। रॉन्ग स्टेटमेंट है हमारा ऑप्शन डी, ठीक है ना, option D, sorry for mistake. मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं? मानवाधिकार के बारे में बात की गई है, ठीक है ना। देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानवाधिकारों के चार्टर को, देखिए तो ये करेक्ट है, संयुक्त अधिकार महासभा ने मानवाधिकार के चार्टर को कब अंगीकार किया था? 10 दिसंबर 1948 में। टेन टेन दिसंबर 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ था, उसने मानवाधिकारों को एक्सेप्ट कर लिया था। भारत के संविधान में प्रतिष्ठापित मौलिक अधिकारों के कतिपय संबंध उपबंध मानव, मतलब इसका कहने का मतलब जो हमारे फंडामेंटल राइट है वो मौल, वो मौलिक सॉरी मानव अधिकारों के समान ही है, तो ये भी करेक्ट है, ठीक है ना। संपत्ति का अधिकार मानव अधिकारों की सार्वभौमिकता का हिस्सा नहीं। अब याद रखिएगा, अगर आपको लगता है कि जैसे हमारा संपत्ति का अधिकार पहले फंडामेंटल राइट था, अब उसे फंडामेंटल राइट से बाहर बाहर कर दिया गया, ठीक है ना। लेकिन देखिए तो हमारा संपत्ति का अधिकार है आज भी वो मानव अधिकारों का विषय है, ठीक है ना। यहाँ पे ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक है ना। इस, इस क्वेश्चन के लिए जो हमारा राइट आंसर है option C is the correct answer for this question, ठीक है ना। अगला ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। भारत भारत मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा का एक हस्ताक्षर है, ठीक है ना, तो सही बात है, भारत ने भारत ने मानव अधिकारों के लिए साइन किया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, मानव अधिकार परिषद। अब देखिए मानव अधिकार परिषद के बारे में बात हो रही है, तो ये संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र व्यवस्था के भीतर संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्यों से बना एक अंतरराज्य की निकाय है, ठीक है ना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा संयुक्त राष्ट्र परिषद है, ठीक है ना, संयुक्त राष्ट्र सॉरी मानव अधिकार परिषद है, वो संयुक्त राष्ट्र व्यवस्था के भीतर तो बना हुआ है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य इसके मेंबर नहीं है, ठीक है ना।
और एक अंतरराज्य की अंतरराज्य की निकाय, तुम्हारा जो स्टेटमेंट फ़र्स्ट है वो रॉन्ग है, ठीक है ना। इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन की जरूरत होती है, विदाउट इन्फॉर्मेशन हम सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है ना। हमारा स्टेटमेंट फर्स्ट ही रॉन्ग है। इसके अलावा कुछ बाकी ऑप्शन पढ़ के, बाकी स्टेटमेंट पढ़ के आप कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जैसे मानवाधिकार परिषद के बारे में। जैसे ऑप्शन भी बोल रहा है कि पूरे विश्व में सभी मानवाधिकार के उन्नयन और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार जिम्मेवार है, तो ये करेक्ट है। इसने भूतपूर्व संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का स्थान ले लिया है। तो ध्यान रखिएगा, मानव परिषद ने, मानवाधिकार परिषद ने मानवाधिकार आयोग को रिप्लेस कर दिया है। जहाँ यह संयुक्त राष्ट्र के सैंतालीस सदस्यों से बना, तो याद रखिएगा इसमें संयुक्त राष्ट्र के सैंतालीस सदस्य सम्मिलित हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। उत्कृष्ट उत्कृष्ट एथलीट नीरज चोपड़ा किस खेल से कुशल खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। अभी देखिए 2018 में पूछा गया था नीरज चोपड़ा किस खेल के उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं, और आज उन्होंने 2021 में ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है ना। तो ये इसका इसका आंसर हमें सबको पता है, ऑप्शन बी। करंट का क्वेश्चन इसलिए हमको लीव करेंगे, ठीक है ना। आयकर सेतु के विषय में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं? आयकर सेतु क्या है? देखिए एक्चुअली क्या था, आयकर सेतु एक मोबाइल ऐप है। मोबाइल ऐप के प्रयोग से यह करों के ऑनलाइन भुगतान को सुगम बनाता है, ठीक है ना। जैसे अगर आपको कर फिल करना है तो एक मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप किया गया ताकि आसानी से आप अपना घर बैठे आप अपना इनकम टैक्स फाइल कर सकें, ठीक है ना। तो ये क्या है, मोबाइल ऐप के प्रयोग से करों के ऑनलाइन भुगतान को सुगम बनाना। वन वन फोर पे चलते हैं। स्वयं क्या है, स्वयं का फुल फॉर्म क्या होता है फ्रेंड्स? स्वयं का फुल फॉर्म क्या होता है वही थोड़ा बोल रहा है। एक्चुअली स्वयं किससे रिलेटेड है, ये ऑनलाइन शिक्षा से रिलेटेड रिलेटेड है, ठीक है ना। ऑनलाइन शिक्षा से रिलेटेड है। इसका फुल फॉर्म मुझे भूल है तो आप थोड़ा सा गूगल करके देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो इसका क्या उद्देश्य है, राष्ट्रीय मंच पर व्यापक मुफ्त ऑनलाइन पाठ्यक्रमों की एक पहल, ठीक है ना। तो ये शिक्षा को बढ़ावा देना है, ठीक है ना। Option B is the correct answer for this question. चलिए नेशनल पेंशन स्कीम क्या बोल रहा है कि राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली, नेशनल पेंशन स्कीम निजी क्षेत्र के अंतर्गत एनपीएस से जुड़ने की, तो अगर आप एनपीएस से जुड़ना चाहते हैं तो अधिकतम आयु आपकी क्या हो सकती है, ठीक है ना। देखिए अगर आप लेबर लॉ पढ़ रहे हैं, जो भी सोशल सिक्योरिटी की स्कीम है उसके लिए जो मैक्सिमम आयु साठ वर्ष है, लेकिन मैक्स अधिकतम है मैक्सिमम आयु कितना है साठ वर्ष है, लेकिन क्या है नेशनल राष्ट्रीय पेंशन स्कीम में मैक्सिमम आयु कितना है सिक्सटी फाइव वर्ष, ठीक है, याद रखिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option C is the correct answer for this question. चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के कार्य निम्नलिखित में कौन से हैं, मतलब कौन से कार्य हैं जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग करते हैं। तो जब आप इसके ऑप्शन को पढ़ेंगे तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाएंगे आंसर। इसके लिए आपको कोई प्रायर इन्फॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, ठीक है। मानव अधिकारों के उल्लंघन पर अपने स्वयं की, ठीक है, अगर मानव अधिकारों का उल्लंघन होगा तो जांच पड़ताल तो करेगा मानव अधिकार आयोग। पीड़ित द्वारा इसके समक्ष प्रस्तुत याचिका के आधार पर जांच पड़ताल करना ये भी सही है। कैदियों की दशा को जानने के लिए जेलों का भ्रमण करना ये भी सही है।
मानवाधिकारों के क्षेत्र में शोध का जिम्मा लेना और शोध को प्रोत्साहित करना, तो ये भी करेक्ट है। तो ऑप्शन चारों करेक्ट है, right answer is option D. अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होने के लिए और सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होता है। तो देखिए ये चार ऑप्शन है, इसमें कौन कौन सा ऑप्शन संसद का सदस्य होने के अयोग्यता की, संसद का सदस्य आप नहीं हो सकते, कौन कौन सा कथन इसको इंडिकेट करता है, सपोर्ट करता है। भारत सरकार अथवा किसी राज्य के अधीन, देखिए तो ये सही है, अगर आप भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी लाभ के पद पर हैं तो आप संसद के सदस्य नहीं हो सकते, आपको वो अपना लाभ का पद छोड़ना पड़ता, ये भी अयोग्यता की शर्त है, करेक्ट है। और उन्मुक्त दीवार, अगर आप दिवालिया होगे तो भी नहीं हो सकते। भारत के संविधान की हाँ, अगर आपको आपको एंटी डिफेक्शन के थ्रू बाहर किया गया तब भी आप संसद के सदस्य नहीं बन सकते। विक्षिप्त दिमाग वाला, तो चारों ऑप्शन चारों ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है ना। Option B is the correct answer for question. चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार एक राष्ट्रीय दल, याद रखिएगा राष्ट्रीय दल की बात हो रही है, एक राष्ट्रीय दल के रूप में मान्य होने के लिए एक राजनीतिक दल का कितने राज्यों से मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के रूप में राजनीतिक दल होना चाहिए। तो अगर ध्यान रखिए, अगर कोई वो राष्ट्रीय दल बनना चाहता है तो उसे कम से कम चार राज्यों में मान्यता प्राप्त होनी, चार राज्यों में उसकी, चार राज्यों में उसे मान्यता प्राप्त होनी चाहिए, याद रखिएगा। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, Antrix corporation, Antrix corporation limited किससे संबंधित है? याद रखिएगा फ्रेंड्स, एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन अंतरिक्ष विभाग के, अंतरिक्ष विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है, ठीक है ना, अंतरिक्ष विभाग के प्रशासनिक प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। संत कबीर से संबंधित छंदों का संग्रह निम्नलिखित में से किस परंपराओं में किया गया है? तो आपने पढ़ा होगा टेंथ की हिंदी के बुक में, तो संत कबीर की जो रचनाएँ हैं वो कहाँ पे संकलित हैं? बीजक में, कबीर ग्रंथावली, कबीर शब्दावली, बीजक और आदि ग्रंथ साहब, ठीक है ना, आदि ग्रंथ साहब में भी कबीर की रचनाएँ सम्मिलित है। तो जो राइट आंसर हो जाएगा वन टू थ्री तीनों। सेवेंटी वन पे चलते हैं। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस किस संशोधन में यह बताया गया कि मंत्रिपरिषद लोकसभा अथवा राज्यों की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से नहीं होगी, अधिक नहीं होगी। तो देखिए ये रूल है कि जो हमारे मंत्रिपरिषद होती है वो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, लेकिन यूनियन टेरिटरी दिल्ली के लिए रूल फॉलो नहीं होता। ये किस अन, किस अनुच्छेद के अंतर, किस संशोधन के अंतर्गत ये किया गया था? ये 91 संशोधन के अंतर्गत ये प्रस्ताव लाया गया था, ठीक है ना। लेकिन दिल्ली का जो क्या बोलते हैं, विधानसभा को फॉलो नहीं करते। चलिए, भारत के न्याय न्यायविद के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? न्यायविद मतलब अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। तो भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है। ध्यान से पढ़िएगा फ्रेंड्स, अगर आप ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो गड़बड़ करेंगे। चलिए बाकी पहले हम इसको ऑप्शन वन को मार्क करते हैं, बाकी ऑप्शन देखते हैं। वह एक संसद सदस्य वह एक संसद सदस्य के विशेषाधिकारों के लिए हकदार होता है। संसद सदस्य का कोई भी विशेषाधिकार हमारे अटॉर्नी जनरल को नहीं मिलता, ठीक ना। जो संसद सदस्यों की तरह विशेषाधिकार हमारे अटॉर्नी जनरल को नहीं मिलता। वो संसद में बैठ सकते हैं लेकिन उन्हें विशेषाधिकार नहीं मिलेगा। वह सरकार के लिए एक पूर्णकालिक वकील होता है। यही एक काम है कि जो हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं वो क्या होते हैं, सरकार के पूर्णकालिक वकील होते हैं, ठीक। उनकी अर्हताएं वही होनी चाहिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए आवश्यक होती है। देखिए आपको डाउट हो सकता है ऑप्शन थ्री एंड फोर में, ऑप्शन वन एंड टू ये तो दोनों गलत गलत है, ठीक है ना, क्योंकि कोई विधि अधिकारी नहीं होता, ठीक है ना। तो ऑप्शन वन एंड टू गलत है। और मेरे को डाउट हो रहा है ऑप्शन थ्री एंड फोर में। देखते हैं किसी ऑप्शन में क्या थ्री एंड फोर दोनों है, नहीं नहीं, तो ऑप्शन सी में केवल थ्री है, तो यहाँ पे थ्री एंड फोर दोनों साथ में नहीं है और मुझे पता है कि थ्री करेक्ट है, तो इसका जो राइट आंसर है क्या, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, थोड़ा जूम करते हैं। क्वेश्चन नंबर 86, निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम के तहत भारत संघ में सिक्किम को सम्मिलित किया गया? तो भारत संघ में सिक्किम को कब, छत्तीसवें थर्टी सिक्सवें के थ्रू भारत संघ को सिक्किम में शामिल किया गया था, ठीक है ना। सन देखना चाहें तो आप देख सकते हैं गूगल में। निम्नलिखित में कौन सा एक देश दो व्यवस्थाओं के, तो इसका जो राइट आंसर हांगकांग, काफ़ी सिंपल है, हांगकांग प्रोटेस्ट काफ़ी न्यूज़ में रहा था। भारत के राज्यों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो भारत के राज्यों के संबंध में जो कथन, तो भारत में राज्यों के उनके अपने संविधान नहीं हो सकते, ये सही है। जम्मू कश्मीर राज्य का अपना संविधान है, ये भी करेक्ट है। भारत में राज्यों को भारत संघ से पृथक होने का अधिकार नहीं है, ये भी सही है। दिल्ली के जब ये तीनों सही है तो हमारे पास क्या बचेगा, ऑप्शन डी। बिना पढ़े हम बता देंगे कि ऑप्शन डी गलत है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार संधि नहीं है? तो मानव अधिकार की संधि के बारे में बात हो रही है, तो इसके बारे में तो मेरे को जानकारी नहीं है, लेकिन जो इसका आंसर है मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। आंसर इसका क्या दिया हुआ है, ऑप्शन डी इसका आंसर दिया हुआ है, ठीक है ना। तो आप देख लीजिए। भारत में निर्वाचन निर्वाचन के संबंध में वीवीपैट का सही सही और पूरा शब्द रूप निम्नलिखित में कौन सा है? मतलब वीवीपैट का आपको फुल फॉर्म, तो देखिए वीवीपैट का फुल फॉर्म मैंने ऑलरेडी पहले ही बता रखा है। क्या फुल फॉर्म होता है? वोटर वेरीफाइएबल पेपर ऑडिट, याद रखिएगा वेरीफाइंग नहीं होता, ठीक है ना। यहाँ पे बी एंड बी में वेरीफाइंग लिखा है और सी में वेरीफाइएबल लिखा है, तो वेरीफाइएबल होता है ताकि हम बाद में वेरीफाई कर सके, ठीक है ना। तो voter verifiable verifiable paper audit trail, option C is the correct answer for this question. प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना पीएम के एस वाई का एक उद्देश्य निम्नलिखित में कौन सा नहीं है, ठीक है ना। देखते हैं, आ, इसको उल्टा पढ़ते हैं। प्राकृतिक आपदाओं के कारण होने वाले फसलों के नुकसान से किसानों को बचाना, जल का अपव्यय। तो देखिए, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, तो जल से रिलेटेड जितने भी प्रोविजन है वो तो करेक्ट होंगे। सिंचाई ये करेक्ट हो जाएगा, बी सिंचाई के ये भी करेक्ट हो जाएगा, जल का अपव्यय, ठीक है, ये भी जल का अपव्यय की बात हो रही है। अब देखते हैं, देखिए प्राकृतिक आपदाओं प्राकृतिक आपदाओं के कारण अगर फसलों का नुकसान होता है तो किसके अंतर्गत आता है? वो सिंचाई योजना के नहीं अंतर्गत नहीं आता, वो आपदा प्रबंधन के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तो वो किस, जो ऑप्शन डी हो जाएगा वो रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। तो ऑप्शन डी क्या है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निर्यात बंधु, देखिए निर्यात बंधु किससे हो जाएगा? निर्यात बंधु योजना व्यापारियों से रिलेटेड है, तो जो राइट आंसर हो जाएगा किससे हो जाएगा? यह प्रथम पीढ़ी के उद्यमियों को विश्वसनीय सलाह देने की योजना है। Option A is the correct answer for this question. अगले प्रश्न पे चलते हैं। दीनदयाल ग्राम दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना, इस योजना का उद्देश्य क्या है कि जो ग्रामीण है उनको ट्रेनिंग के द्वारा कुशल बनाया जाए ताकि वो आसानी से रोजगार हासिल कर सकें, ठीक है ना। अब ये इसका उद्देश्य है मेन, बाकी देखते हैं, ऑप्शन देखते हैं। पहला, यह विशेषकर ग्रामीण लड़कियों के लिए, ये ग्रामीण लड़कियों के लिए विशेष करनी है, ये सभी ग्रामीण युवा, चाहे लड़के चाहे लड़कियां, सबके लिए, ठीक है ना। ये ऑप्शन ए ही रॉन्ग है, लेकिन बाकी स्टेटमेंट हम देख देख लेते हैं। इसका उद्देश्य भारत के जननांकी अधिशेष को, जननांकी लाभांश, इसका मतलब ये है कि भारत का जो पॉपुलेशन है उसके उसको लाभांश पॉपुलेशन में चेंज करना, तो ये भी करेक्ट है। इस योजना का उद्देश्य पचपन मिलियन से भी अधिक ग्रामीण राज्यों को फायदा पहुंचाना है। अब देखिए इसमें इंफॉर्मेशन दी हुई है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन करेक्ट है, ठीक है। जब आप गूगल करेंगे तो आपको पता चलेगा इसका उद्देश्य क्या था कि पचपन मिलियन से अधिक लोगों को फायदा पहुंचाना, तो ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा। और गरीबी उन्मूलन का तो है ही भाई, ठीक है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, क्योंकि ऑप्शन ए का स्टेटमेंट रॉन्ग है। हम्बनटोटा बंदरगाह श्रीलंका में, ऑलरेडी मैंने शायद बता के रखा है किसी भी वीडियो में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। Which one of the following is not a fundamental right under the Constitution of India? Constitution of India के अकॉर्डिंग कौन सा फंडामेंटल राइट नहीं, तो right to equality fundamental right है, right to freedom article 21, article 14, ठीक है, right to citizenship, right to citizenship, right against exploitation. अच्छा आप ये बताइए कि आपके किसी फंडामेंटल में ये बात कही गई है, राइट टू सिटीजनशिप की बात कही गई है क्या? राइट टू सिटीजनशिप की बात किसी फंडामेंटल राइट में नहीं कही गई है, तो मेरे अनुसार इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी होना चाहिए। बाकी यूपीएससी की ने इसका कोई आंसर नहीं दिया, ठीक है ना। अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं ताकि बाकी को भी पता चल पाए, ठीक है ना। चलिए, हाल ही में समाचारों में चर्चित, लीव करेंगे, करंट से रिलेटेड है ये भी लीव करेंगे। जी से कौन सा जो कंट्री है जो जी सेवन का मेंबर नहीं है, ठीक है ना, जी सेवन का मेंबर नहीं, तो यहाँ पे याद रखिएगा रूस। अब जी सेवन के मेंबर कौन कौन से हैं आप थोड़ा देख लीजिएगा, है ना। जी सेवन का मेंबर कौन कौन है आप देख लीजिएगा। रूस इसका मेंबर नहीं, याद रखिएगा। इन नेताओं में से किसने भारतीय होम रूल शुरू की, तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक ने शुरू की थी। एक्चुअली शायद हिस्ट्री का क्वेश्चन है।
भारत के उच्चतम न्यायालय का प्रत्येक न्यायाधीश किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो काफ़ी सिंपल है, भारत के राष्ट्रपति। उच्चतम न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है ना। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा कैसे? वह उच्च जो हमारा चीफ जस्टिस होते हैं उनकी सलाह पर जो राष्ट्रपति होते हैं वो हमारे बाकी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं, ठीक है ना। चलिए, नेहरू महा सॉरी फ्रेंड्स नेहरू महाल महालनोबिस विकास की युक्ति निम्नलिखित में से किस एक पंचवर्षीय योजना के द्वारा पहली बार कार्यान्वित की गई थी? तो याद रखिएगा जो नेहरू और आया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड। ये मॉडल कौन सी पंचवर्षीय योजना में आया था? याद रखिएगा दूसरी पंचवर्षीय योजना। देखिए पहली पंचवर्षीय योजना में तो कृषि पर ध्यान दिया गया, ठीक है ना। पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि पर ध्यान दिया गया ताकि भारत के भारत के लिए जो खाद्यान्न की समस्या है वो पूरी की जा सके, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों के विकास पर ध्यान दिया गया, ठीक है ना। तो उस, और उसी के लिए महा नेहरू महालनोबिस मॉडल, और ये एक्चुअली नेहरू महालनोबिस वो इकोनॉमी से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो थोड़ा देख लीजिएगा, लेकिन इतना करेक्ट है कि ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना से लिया गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक भारत के संविधान में या राज्य की नीति निर्देशक का भाग, मतलब इसमें इन सेंटेंस में इस स्टेटमेंट में कौन सा नीति निर्देशक तत्व का भाग नहीं है? सामान्य न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता करेक्ट है। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों का अब ये चीज़ तो हमारे फंडामेंटल ड्यूटी में भी दिया हुआ है, ठीक है ना, हमारे फंडामेंटल ड्यूटी में है और ये चीज़ हमारे उसमें भी दिया हुआ है, ठीक है ना, डीपीएसपी में भी दिया हुआ है, तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा अगेन, ठीक है। चलिए ठीक करेक्ट है। क्या है ऑप्शन सी, विधि पर्सनल लॉ का, पर्सनल लॉ का देखिए ऐसा नहीं है, जो हमारा क्या बोला गया है, हमारे डीपीएसपी में बोला गया है कि एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, कोई पर्सनल लॉ है उसका संरक्षण करने की बात नहीं होनी, हमेशा ये लिखा गया कि हमेशा सरकार प्रयास करेगी कि एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। न्यायपालिका को कार्यपालिका कार्यपालिका से अलग रखना ये भी राइट है, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। भारत के संविधान की उद्देशिका में समाजवादी शब्द निम्नलिखित में से किस एक संशोधन के अधिनियम के माध्यम से जोड़ा गया था? तो ये जो समाजवादी शब्द जोड़ा गया था, तीन शब्द जोड़े गए थे फ्रेंड्स, कौन से? 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि तीन शब्द जोड़े गए थे, ठीक है, सोशलिज्म, सेक्युलरिज्म और एक एक शब्द कोई और था, ठीक है ना, अभी मेरे को ध्यान नहीं आ रहा। एक सोशल सोशलिज्म था, एक सेक्युलरिज्म सेक्युलरिज्म था और एक शब्द कोई और था। तो किस कौन से कौन से संशोधन के द्वारा? 42, काफ़ी ईजी था।
चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। मद्रास में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को किस नाम से जाना जाता था, ठीक है ना। मद्रास में ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थान था, इसे किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए सेंट फोर्ट सेंट जॉर्ज, ठीक है ना, याद रखिएगा। फोर्ट विलियम कहाँ पे था? कलकत्ता में। और fort Saint George, Saint George कहाँ पे स्थापित किया गया था? मद्रास, याद रखिएगा। अगर आपसे वैसे ही पूछा जाए कि सेंट जॉर्ज नाम का फोर्ट कहाँ पर स्थापित किया गया तो मद्रास में, ठीक है। Be the correct answer for this question. जून 2018 में नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य हिमालयी अथवा पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर, ठीक है ना, जो हिमालय के राज्य और पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर वो संयुक्त जल प्रबंधन सूचकांक कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट में प्रथम स्थान मिला था, ठीक है ना। याद रखिएगा नीति आयोग के अनुसार 2018 करंट का क्वेश्चन है, फिर भी हम इसको आंसर देख लेते हैं। तो वो राज्य कौन था? गुजरात था, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखने की जरूरत नहीं है वैसे करंट का क्वेश्चन। अगले प्रश्न पे चलते हैं। पूर्वोत्तर परिषद मतलब north east council, north east council के बारे में आपको थोड़ा पता होगा, अगर नहीं पता तो गूगल करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का पदेन अध्यक्ष इनमें से कौन होता है, ठीक है ना। तो नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का पदेन पदेन अध्यक्ष होता है, ऑलरेडी हम इसको डिस्कस कर चुके हैं। तो जो भारत का होम मिनिस्टर होता है, ठीक है ना, वो गृह मंत्री होता है, वही क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का पदेन अध्यक्ष होता है। देखिए फ्रेंड्स, कई सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने से आपको आइडिया तो आता है कि क्वेश्चन का लेवल क्या है। इसके अलावा हमें ये आइडिया भी मिलता है, इससे इसके अलावा कभी कभी चांस रहता है क्वेश्चन रिपीट हो जाए। चलिए, निम्नलिखित में किसके माध्यम से सिक्किम भारत संघ का सहराज्य बना? तो अभी अभी हमने पढ़ा है कौन सा संशोधन था वो, थर्टी सिक्स संशोधन, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या ए द करेक्ट आंसर. चलिए, निम्नलिखित में कौन सा एक निर्णय उच्चतर न्यायपालिका में नियुक्ति और स्थानांतरण को लेकर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति और न्यायाधीश के अधिशासी मंडल की प्रधानता के साथ जुड़ा हुआ है? इसको फिर से पढ़ते हैं। कौन सा ऐसा केस है का निर्णय उच्चतर न्यायपालिका, उच्चतर लिखा है, उच्चतम नहीं लिखा है, उच्चतर न्यायपालिका के नियुक्ति स्थानांतरण को लेकर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति और न्यायाधीशों के न्यायाधीशों के अधिशासी मंडल की प्रधान प्रधानता के साथ जुड़ा हुआ है। ये कौन सा केस था फ्रेंड्स, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए, एसपी गुप्ता बनाम भारत का राष्ट्र एक केस था, केस था, इसे इसमें बोला गया एसपी गुप्ता बनाम भारत का राष्ट्र। में ये बोला गया जो भारत का जो ट्रांसफ़र होता है हमारे जजों का, तो उनकी उसमें की प्रधानता होनी चाहिए, भारत के न्यायमूर्ति और न्यायाधीशों के जो कॉलेजियम सिस्टम उसकी प्रधानता होनी चाहिए, ठीक है ना। एसपी गुप्ता बनाम भारत का राष्ट्रपति, याद रखिए, राइट आंसर।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में किस संविधान संशोधन के संसद के सदनों द्वारा विधानमंडलों के अध्यक्ष सभापतियों की शक्तियों को बहुत सशक्त की, ठीक है ना? क्या बोल रहा है कि इस संशोधन के द्वारा संसद के संसद के सदन या राज्य विधानमंडल के जो अध्यक्ष हैं, सभापति हैं, उनको स्ट्रांग बनाया गया, ठीक है ना? उनके उनकी शक्तियाँ बढ़ाई गई। इस संशोधन के द्वारा ये किया गया तो याद रखिए ये फिफ्टी टू संशोधन, ठीक है ना? दल विरोधी, दल बदल विरोधी कानून था। उस कानून के तहत इनको शक्तियाँ दी गई, जो सभापति अध्यक्ष हैं हमारे लोकसभा या राज्यसभा के या विधानमंडलों के, उनको शक्तियाँ दी गई किसके रिगार्डिंग एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत, जो लोग दल बदल करते हैं ताकि वो उन लोगों को क्या घोषित कर सकें, अयोग्य घोषित कर सके, ठीक है ना? पार्लियामेंट या विधानमंडल विधानमंडल का कौन से संशोधन? फिफ्टी टू दल विरोधी दल विरोधी उपबंध के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन। क्वेश्चन सिंपल है फ्रेंड, 2018 के क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन जो याद रखिएगा जो आपने कर, पहला वीडियो तो देखा होगा पॉलिटी का, उसके क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल थे, ठीक है ना? 2018 क्वेश्चन थोड़ा सिंपल है। संसद की सदस्य, संसद की निम्नलिखित में से किस समिति में राज्यसभा से राज्यसभा से कोई सदस्य नहीं, संसद की निम्नलिखित में से किस समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता? तो संसद की कई सारी समस्या समितियां होती हैं, समितियों के बारे में पूछा जाता है। ऑप्शन ए देखते हैं, लोक लेखा समिति, ठीक है। ये ऑप्शन पे आते हैं, सरकारी उपक्रम समिति, सरकारी उपक्रम संबंधी समिति, प्राक्कलन समिति। अब देखिए प्राक्कलन जो समिति है इसका इंग्लिश में मतलब क्या है, ठीक है ना? आप देखिएगा प्राक्कलन समिति का इंग्लिश में मतलब क्या है, क्योंकि इसका इंग्लिश में मीनिंग मेरे को पता नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन सी, क्या जो प्राक्कलन समिति है आपकी, प्राक्कलन समिति में कोई भी राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। इसके अलावा लोक लोक लेखा समिति में आपका राज्यसभा के सदस्य रहेंगे, सरकारी उपक्रम समिति में भी आपके राज्यसभा के मेंबर रहते हैं। इसके अलावा जो वित्त विधेयक विभाग विभाग से संबंधित समिति है उसमें भी राज्यसभा के मेंबर रहते हैं, लेकिन प्राक्कलन समिति में राज्यसभा के मेंबर नहीं रहते। तो प्राक्कलन समिति को इंग्लिश में क्या कहते हैं थोड़ा देखिए, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 371 में निम्नलिखित में किस राज्य का उद्देश्य नहीं है, किस राज्य का उल्लेख नहीं मिलता? ये 371 किससे रिलेटेड है? ये एक्चुअली जो शेड्यूल्ड शेड्यूल्ड एरिया है, ठीक है ना, शेड्यूल्ड एरिया है, उन, उनके कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं 371 के अंतर्गत। तो ये बोला जा रहा है कौन सा जो राज्य है इसके 371 पे अप्लाई नहीं होता, ठीक है ना। तो जो राइट आंसर है कौन सा राज्य है, मध्य प्रदेश के लिए 371 अप्लाई नहीं होता, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश राज्य के लिए 371 अप्लाई नहीं होता। इसके अलावा महाराष्ट्र में भी अप्लाई होता है, गुजरात, कर्नाटक, हमारे जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, असम हो गया आपका, है ना, एटीएम स्क्वायर, ठीक है ना। अरुणाचल में जो एटीएम मतलब अरुणाचल हो गया आपका, टी मतलब त्रिपुरा, एम मतलब मणिपुर और मेघालय।
चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। करंट का क्वेश्चन है, लीव करेंगे। स्टार्टअप इंडिया केंद्र प्रश्नों को समाधान करने और स्टार्टअप इंडिया को मार्गदर्शन देने के लिए हैंड होल्ड के लिए कब क्रियाशील किया गया था? ठीक है ना, स्टार्टअप इंडिया को कब क्रियाशील किया कब क्रियाशील किया, किया गया था फ्रेंड्स? 2016 2016 में स्टार्टअप इंडिया को सेंटर स्थापना करने की शुरुआत हुई थी। आते हैं सेवेंटी सेवन पे चलते हैं। नीति नीति आयोग की शासी परिषद, शासी परिषद क्या देख लेंगे। नीति आयोग की परिषद से निम्नलिखित में कौन सा संबंध नहीं है? मतलब कौन सा ऐसा सदस्य है जो नीति आयोग का मेंबर नहीं होता? तो प्रधानमंत्री तो आपको पता है नीति आयोग के मेंबर होते ही हैं, ठीक है ना। राष्ट्रपति, राज्यों के मुख्यमंत्री, तो देखिए नीति आयोग में प्रधानमंत्री होंगे, राज्यों के मुख्यमंत्री होंगे और राज्य संघ क्षेत्रों के मुख्यमंत्री, लेकिन राष्ट्रपति नीति आयोग का मेंबर नहीं होता। Option B is the correct answer for this. और सेवेंटी एट पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस संगठन संस्था को एक नई छतरी योजना मतलब अम्ब्रेला स्कीम राष्ट्रीय युवा सशक्ति कार्यक्रम सशक्तिकरण कार्यक्रम आर वाई एस के में मिलाया नहीं गया है, ठीक है ना। कौन सी योजना है जिसको राष्ट्रीय युवा सशक्तिकरण कार्यक्रम में मिलाया नहीं गया है, ठीक है ना। अम्ब्रेला स्कीम एक्चुअली क्या होता है, एक बड़ी स्कीम है जिसमें कई सारी स्कीम को सम्मिलित किया गया है, ठीक है ना। तो कौन सी स्कीम को राष्ट्रीय युवा सशक्तिकरण कार्यक्रम में नहीं मिलाया गया है, ठीक है ना, इसका आपको राइट आंसर देना। तो नेहरू युवा संगठन, ये, ये, ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि अम्ब्रेला स्कीम के अंतर्गत है। यूथ हॉस्टल भी, राष्ट्रीय सेवा योजना जो एनएसएस है उसे सम्मिलित नहीं रखिएगा, हमारा एनएसएस है उसे राष्ट्रीय युवा योजना में सम्मिलित नहीं किया गया। राष्ट्रीय युवा नेता कार्यक्रम एन वाई एल पी, तो याद रखिएगा इन तीनों को सम्मिलित किया गया है, सी को सम्मिलित नहीं। 82 पे चलते हैं। भारत के संविधान के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है, ठीक है ना, सही कथन हमें फाइंड करना है। तो इसे दिसंबर 1946 से दिसंबर उन्नीस सौ उनचास के बीच तैयार किया, ठीक है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ठीक है ना, क्योंकि जो संविधान था उन्नीस सौ छियालीस उन्नीस सौ उनचास के बीच तैयार, क्योंकि संविधान सभा का निर्माण 1946 में हुआ था। संविधान के प्रारूपों पर जनसभाओं में चर्चा हुई। विश्व में संविधान का संक्षिप्तम प्रलेख नहीं, दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में प्रारूप नहीं, तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर में फाइंड करना तो क्या है, ऑप्शन ए। बाकी अगर आप किसी भी ऑप्शन के लिए कंफर्म हो तो बाकी ऑप्शन पढ़ के कंफ्यूज या डेविएट होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप कंफर्म हो तो उसका आंसर मार्क करो, समय बचाओ, आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित में किसने अपनी रचनाओं के विभाजन रचनाओं में विभाजन के बारे में नहीं लिखा? तो शहादत हसन ने भी विभाजन के बारे में लिखा है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। इसके अलावा आपके बीच में साहनी ने भी लिखा है विभाजन के बारे में, नरेंद्र नाथ।
बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने विभाजन के बारे में याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के बारे में हिस्ट्री का क्वेश्चन है, फिर भी देख लेते हैं। कथनों में से कौन सा सही है? शिल्प तथ्यों में असाधारण एकरूपता पाई जाती है, जैसा कि मिट्टी के बर्तनों, हर ईंट और तौल में तो स्पष्ट है। सही स्टेटमेंट हमें फाइंड करना, ठीक है ना। देखिए जो भी शिल्प था, शिल्प में थी जो हड़प्पा सभ्यता, जो मिट्टी में, जो मिट्टी में कारीगरी की जाती थी, बर्तनों में, घर में कारीगरी की जाती थी, उसमें समानता थी। बाद के हड़प्पा स्थलों में भी उसी निर्माण तकनीक का उपयोग किया गया जो पारंपरिक हड़प्पा स्थलों में प्रयुक्त की गई। नहीं, बाद के हड़प्पा स्थलों में विकास हुआ था, चेंज हुआ था, ठीक है ना। तो जो राइट आंसर हो जाएगा केवल ऑप्शन वन करेक्ट है, ठीक है। तो जो राइट आंसर हो जाएगा अगले 92 पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों को विस्तार, विस्तार अधिनियम, मतलब पेसा एक्ट, जो पंचायत से रिलेटेड पेसा एक्ट है उसके बारे में हमें देखना है। आम संसाधनों पर स्थानीय जनजाति समुदायों का अधिकार देता है, सही बात है, ये पेसा एक्ट ये बात करता है। अनुसूचित जनजातियों का अधिकार का अधिक हस्तांतरण करता है, अनुसूचित जातियों को अधिकार का अधिक हस्तांतरण करता है। तिहत्तरवें संशोधन के उपबंधों को अनुसूचित जातियों अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार देता है। अनुसूचित क्षेत्रों को स्थानीय पंचायतों को बेहतर नियंत्रण में, अनुसूचित क्षेत्रों को स्थानीय पंचायतों के बेहतर नियंत्रण में लाता है। देखिए इसके बारे में पंचायत उपबंध क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों पर विस्तार अधिनियम 1996 पेसा, इसके आगे कुछ लिखा ही नहीं हुआ है। सही फाइंड करना है, गलत फाइंड करना है। देखिए जो पेसा है, याद रखिए जो हमारा पेसा है, पेसा क्या है? पेसा एक स्पेशल पंचायत एक्ट था, ठीक है ना, जो नॉर्थ ईस्ट और जनजातीय राज्यों में जो हमारे शेड्यूल्ड ट्राइब एरिया है, ट्राइबल एरिया है, उस पर लागू होगा, ठीक है ना। तो जो ऑप्शन सी है इसका जो रॉन्ग रॉन्ग है, रॉन्ग रॉन्ग हम ऐसे आइडेंटिफाई करें क्योंकि जो ऑप्शन सी है वो पेसा से रिलेटेड नहीं है। क्योंकि देखिए जो तिहत्तरवां संशोधन के तहत जो पंचायती राज्यों का विस्तार था तो वो अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार नहीं देता है, ठीक है ना। अनुसूचित क्षेत्रों में केवल पेसा एक्ट ही लागू होगा, स्पेशल एक्ट लागू होता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर ऑप्शन सी होना चाहिए, बाकी ये क्वेश्चन ही इनकम्प्लीट है और यूपीएससी की इसी कारण यूपीएससी की में इसका कोई आंसर, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से किन आपसी मतभेदों का समाधान करने के लिए लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक हुई? हिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है ना। पूछा गया कि कौन से प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक हुई। संयुक्त बैठक का प्रावधान दिया गया है। संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है? भारत का राष्ट्रपति बैठक बुला सकता है, ठीक है ना। चलिए, देखते हैं तो दहेज प्रतिषेध विधेयक, बैंक सेवा आयोग, आतंकवाद निवारक विधेयक। इसका जो राइट आंसर है याद रखिए friends, option C sorry option C इसका राइट आंसर, मतलब दहेज प्रतिषेध विधेयक, बैंक सेवा आयोग और आतंकवादी निवारक, इन तीनों के लिए, तीनों कंडीशन में ज्वाइंट सिटिंग बुलाई गई थी, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा इसका जो राइट आंसर है। एक्चुअली इसका आंसर कर पाना काफ़ी मुश्किल था क्योंकि काफ़ी डीप लेवल का क्वेश्चन है, काफ़ी हिस्टोरिकल क्वेश्चन है। चलिए, निम्नलिखित में से किस आयोग ने किसी राज्य के राज्यपाल को हटाए जाने के मुद्दे की जांच नहीं की? निम्नलिखित में किस आयोग ने किसी राज्य के राज्यपाल को हटाए जाने के मुद्दे की जांच नहीं की? तो मतलब राज्यपाल को हटाया जा रहा है, इस मुद्दे की जांच कौन कर सकता है, ठीक है ना, इस मुद्दे की जांच कौन आयोग कर सकता है। देखिए जो सरकारिया आयोग क्या है, सरकारिया आयोग, पुंछी आयोग, ये किससे रिलेटेड है, आप पहले मेरे को बताइए। देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि जो सरकारिया आयोग और पुंछी आयोग वो तो सेंट्रल और सेंट्रल स्टेट रिलेशन से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो ये सरकारिया आयोग नहीं होगा, पुंछी आयोग नहीं होगा, वेंकटचलैया आयोग भी हमने पढ़ा था प्रीवियस क्वेश्चन में, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो अगर आपको ये तीनों आयोग के बारे में जानकारी है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठक्कर आयोग। एलिमिनेशन मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप यूपीएससी में ईपीएफओ के एग्जाम में सेलेक्ट होना चाहते हैं, ठीक है ना, तो मैक्सिमम टेंडेंसी आप तभी सेलेक्ट हो जाओ होगे जब आप मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करोगे, ठीक है ना। टोटल क्वेश्चन 120 आते हैं, अगर आपने उसमें 90 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तभी आपका चांस बनता है, ठीक है ना। अगर आप उससे कम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपका चांस नहीं बनता, याद रखिएगा मेरे हिसाब से। बाकी आपका ओपिनियन अलग हो सकता है, ठीक है। तो टेंडेंसी रखिएगा मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करने की, क्योंकि देखिए फोर टोटल जो भी ढाई लाख दस लाख जो भी फॉर्म, मेरे को पता नहीं कितने, उसमें केवल उन्हें चार सौ पोस्ट, चार सौ इक्कीस डिसाइड करना है। तो एलिमिनेशन ज़्यादा होगा, अगर आप ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तो आपके जो क्या बोलते हैं, और देखिए ज़्यादा क्वेश्चन आप कैसे अटेम्प्ट करोगे, मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ। अगर आप किसी क्वेश्चन के किसी क्वेश्चन में एलिमिनेशन मेथड लगा रहे हो और वहाँ पे आप दो ऑप्शन के बीच फंसे हो, ठीक है ना, दो ऑप्शन के बीच आपको डाउट है, तो उस क्वेश्चन उस उस कंडीशन में आप उस क्वेश्चन को मत छोड़िएगा, उसको करके आइएगा, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ में आप वहाँ पे आपका चांस बढ़ जाता है सही होने का, ठीक है ना। चलिए, मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, यही टेंडेंसी, मेरा कहने का मतलब यही था। हाल ही में निम्नलिखित में किस राज्य से सशस्त्र बल अधिनियम पूरी तरह हटा दिया गया? हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य से सशस्त्र बल अधिनियम पूरी तरह हटा दिया गया? तो ये न्यूज़ में भी था फ्रेंड्स। इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, मेघालय से। मेघालय से कंप्लीट सशस्त्र बल अधिनियम कंप्लीट पूरी तरह से हटा दिया गया है, ठीक है ना। चलिए।
चलिए फ्रेंड्स छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे। चलिए कॉमरेड्स स्टार्ट करते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, निम्नलिखित में कौन सा एक भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल की गई भाषाओं का सही संयोजन नहीं है? ठीक है ना। तो भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं में से कौन सा सही संयोजन नहीं है, ठीक है ना। तो देखिएगा नेपा-, नेपाली, कोंकणी, तुलु, संथाली, है ना। आगे देखते हैं, मेरे को तो फर्स्ट में ही डाउट लग रहा है, ठीक ना। आगे देखते हैं, संथाली, उर्दू, कोंकणी और मैथिली, ठीक है। आगे देखते हैं, संथाली, कोंकणी, भोजपुरी और उर्दू, डोंगरी, कोंकणी, भोजपुरी और उर्दू, संथाली, कोंकणी और मैथिली, सही संयोजन संथाली। इसका आंसर मेरे को नहीं पता है फ्रेंड्स, अगर आपको इसका आंसर पता हो बताइएगा, ठीक है। आंसर के बारे में श्योर नहीं हूँ। चलिए अगले प्रश्न पे, प्रश्न पे चलते हैं। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य से सशस्त्र बल अधिनियम पूरी तरीके से हटा दिया गया? मेघालय। अच्छा, अपन ने इसको अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक सौ क्या बोला जा रहा है, वेट अ मिनट। चलिए क्या बोला जा रहा है कि भारत के राष्ट्रपति के राष्ट्रपति की क्षमादान देने की शक्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड करना है, ठीक है। राष्ट्रपति को क्षमादान, क्षमादान देने की शक्ति है जब दंड अथवा दंडादेश एक सेना न्यायालय द्वारा किया गया हो, ठीक है ना। देखिएगा, याद रखिएगा फ्रेंड, राष्ट्रपति को क्षमादान देने की शक्ति, ठीक है ना। मिनट, अभी देखिए मेरे को यहाँ पे डाउट है, जैसे मान लीजिए किसी, देखिए याद रखिएगा, राष्ट्रपति को जो क्षमादान देने की शक्ति है वो यूनिवर्सल है, वो किसी को भी क्षमादान दे सकते हैं, प्राणदान दे सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट को मार्क करके रखते हैं, सेकंड पढ़ते हैं। राष्ट्रपति उन सभी मामलों में क्षमा दे सकते हैं जिसका देश एक, ये तो करें। दंड याचिका, दया याचिका पर राष्ट्रपति के निर्णय के संबंध में न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की बहुत दंड याचिका पर राष्ट्रपति निर्णय के संबंध न्यायिक न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन बहुत सी, तो ये भी करेक्ट है। जैसे मान लीजिए राष्ट्रपति ने किसी को क्षमादान दे दिया, प्राणदान दे दिया, उसका फिर से न्यायिक पुनरा पुनरावलोकन नहीं होता, ठीक है ना, मैक्सिमम कंडीशन में नहीं होता, इसलिए लिखा है बहुत सही है। ऑप्शन पर राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान शक्ति ऐसी शक्ति है जिसे प्रभुता संपन्न स्वयं एक आदेश राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान देने की शक्ति ऐसी शक्ति है जिसे प्रभुता संपन्न अपने स्वयं के न्यायिक आदेश के कभी भी प्रयोग में क्षमा एक्चुअली हिंदी काफ़ी कभी कभी काफ़ी टिपिकल हो जाता है, इसका मतलब राष्ट्रपति द्वारा। देखिए फ्रेंड्स, काम में आपके साथ ऐसा अगर कोई भी सेक्शन नहीं, मीडियम को जरूर प्रीफर करिए, ठीक है ना। ऐसा करने से कभी क्या होता है कि कभी काफ़ी डिफ़िकल्ट क्वेश्चन बहुत आसानी से आपके सॉल्व हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए अगर इसका इंग्लिश वाला सेक्शन पेस्ट होता है तो मुझे समझ में आता है ये क्या कहना चाह रहा है। राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान देने की शक्ति ऐसी शक्ति है जिसे प्रभुता संपन्न अपने स्वयं के न्यायिक आदेश के विरुद्ध कभी भी प्रयोग में नहीं लाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका मतलब तो नहीं समझ में आ रहा, लेकिन इसका आंसर मैं आपको आंसर की में देख के बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। रुकिए अभी इसका आंसर मैं देख लेता हूँ आंसर की में। इसका आंसर ऑप्शन डी ही दिया, मतलब डी स्टेटमेंट ही रॉन्ग है, ठीक है ना, डी स्टेटमेंट ही रॉन्ग है, बाकी A statement, B statement, C statement correct है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के अभिलाक्षणिक विशेषता क्या नहीं है? क्या बोला है निम्नलिखित में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 की अभिलाक्षणिक विशेषता क्या नहीं है, ठीक है ना। 1947 की विशेषता क्या नहीं है? भारत के आधिपत्य डोमिनियन को सिंध, बलूचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल और एनडब्ल्यूएफपी को छोड़कर शेष भारत को शेष भारत का क्षेत्र मिला। देखिए आपका पूर्वी बंगाल तो छोड़ दिया जाए, लेकिन पश्चिमी बंगाल तो हमें मिला था ना।
पश्चिमी बंगाल वाला पार्ट मिला था। राइट आंसर फिर अभी मेरे को इसमें डाउट है, ठीक है, कभी इसको मार्क करके शायद कोई और अच्छा। इस अधिनियम में ब्रिटिश संसद की विधायी इच्छा से एक संविधान निर्धारित करने को तलाशा गया। इस अधिनियम में दो स्वतंत्र डोमिनियन, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट, दो डोमिनियन स्वतंत्र, प्रत्येक डोमिनियन की संविधान सभा को किसी भी संविधान को बनाने और अंगीकार करने की थी। ये इस अधिनियम में ऑप्शन बी फिर से पढ़ते, इस अधिनियम इस संसद की विधायी इच्छा से एक संविधान निर्धारित करने की निर्धारित किया गया, इसका मतलब क्या तलाशा गया। Very very confusing sometime in Hindi language, very confusing. तलाशा गया मतलब पता नहीं क्या है। इस अधिनियम में ब्रिटिश संसद की विधायी इच्छा से एक संविधान निर्धारित करने को, अच्छा अच्छा एक्चुअली क्या बोला, जैसे हमें संविधान बनाना है इसके लिए कई सारे कई सारे प्रपोजल आए थे, है ना। आपका व्यस्त प्रस्ताव आया था, क्रिप्स प्रस्ताव प्रस्ताव आया था, आपका कैबिनेट मिशन आया था। तो ये जो इन मिशनों के अनुसार ही हम एक मिशन चुना था लास्ट में, ठीक, लास्ट लास्ट में चुना, तो ये भी हमारा भी हो जाए, अब क्लियर हो गया। तो जो हमारे पास ऑप्शन बी करेक्ट करेक्ट है, सी करेक्ट है, डी करेक्ट है, तो क्या गलत हो जाएगा, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा इसका, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अभी एक्चुअली क्या है फ्रेंड्स, अभी भी मेरे को इसमें डाउट है क्योंकि जो बी का जो कंप्लीट मीनिंग मेरे को समझ तलाशा गया, अगर आपको हिंदी में इसका मतलब क्या गया, क्या, क्या कहना है, ए एंड बी में आप आइडेंटिफाई करिएगा और इसका राइट आंसर, राइट आंसर 107 पे चलते हैं। राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय नेशनल इनकम लेखे में निजी आय प्राइवेट इनकम किस रूप में परिभाषित किया गया है। देखिए राष्ट्रीय आय माइनस अवितरित अब माइनस परिवारों द्वारा किया गया और परिवारों का अंत। राष्ट्रीय आय अगर आपको फाइंड करना, राष्ट्रीय आय कैसे फाइंड करेंगे, राष्ट्रीय आय में आप जो भी लाभ है तो माइनस करेंगे, फिर परिवारों द्वारा किया गया नेट ब्याज भुगतान उसको फिर माइनस करेंगे, फिर प्लस कर देंगे सरकार और फर्मों द्वारा परिवारों का अंतरण भुगतान तो जो इनकम टैक्स है, ठीक। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए ही। संकुचित धन नैरो मनी को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस प्रकार परिभाषित किया गया? तो नैरो मनी क्या है फ्रेंड्स, ठीक है ना। देखिए नैरो मनी को मैंने एक्चुअली जो अपना इकोनॉमी का वीडियो है उसमें एक्सप्लेन किया था, ठीक है ना। और देखते हैं नैरो मनी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस प्रकार परिभाषित किया। करेंसी नोट प्लस सिक्के डीडी वाणिज्यिक बैंकों द्वारा रखा गया नेट जमा मांग सीयू प्लस डीडी, डाकघर बचत बैंकों में बचत जमा। एक्चुअली फ्रेंड्स इसका आंसर हमें तो नहीं पता है, ठीक, आपको पता है। जो नैरो मनी पढ़ा था मैंने वो दूसरे रिगार्डिंग पढ़ा, मतलब दूसरा कॉन्सेप्ट, दूसरा कॉन्सेप्ट, ठीक है ना। तो ये सभी के बारे में जानकारी नहीं है, अगर आपको पता हो तो बताइएगा ताकि बाकी कॉमरेड्स को भी मिल जाए, मुझे भी मिल जाए। पंचायतों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, ठीक है ना। कौन सा एक कथन है जो सही नहीं है पंचायतों के संबंध में, इसको देखते हैं हम लोग। पंचायतों के सदस्य सीधे ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं, तो ये भी करेक्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है ना हमारा। पंचायतों के चुनावों का आयोजन राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है, ये भी करेक्ट है। केंद्रीय सरकार केंद्रीय सरकार कानून द्वारा किसी पंचायत को कर उगाही के लिए प्राधिकृत की सकती है, प्राधिकृत कर सकती है, कई बार मैंने बताया है ऐसा कर सकती है। प्रत्येक पंचायत अपनी प्रथम बैठक के आयोजन की तिथि से आरंभ करके पाँच वर्ष तक कायम रहती है। देखिए पंचायत के विषय में प्रत्येक बैठक से कोई रिलेशन याद रखिएगा, पंचायत के वो तो आपका उस काउंसिल के लिए था, मैंने आपको बताया था शायद, आपका नॉर्थ ईस्ट काउंसिल उसके लिए ऐसा है, ठीक है ना। लेकिन पंचायत के लिए बैठक से कोई रिलेशन नहीं है, याद रखिएगा। तो इसका रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा डी, ठीक है ना। जैसे ही आपका सरपंच बन जाता है तो भले ही बैठक आप पत, जब करवाओ दस महीने या दस साल बाद, उससे कोई मतलब, जैसे ही आपका सरपंच नियुक्त तभी से आप बैठक से कोई रिलेशन, बैठक से रिलेशन नॉर्थ ईस्ट काउंसिल में है, ठीक है ना, नॉर्थ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट काउंसिल। चलिए क्वेश्चन नंबर वन वन सिक्स में चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा विषय ऐसा है जिसे मूल कर्तव्य और राज्य के नीति निदेशक, निदेशक तत्वों दोनों में से स्थान मिला है, ठीक है ना। तो उसे मतलब मूल्य कर्तव्य में भी स्थान मिला है और नीति निदेशक तत्वों में भी स्थान मिला है। ये देखिए अभी अभी हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किए थे, काफ़ी सिंपल है। पर्यावरण, वन और वन्य जीवों की रक्षा और अभिवृद्धि, ठीक है ना, याद रखिएगा पर्यावरण, वन और वन्य जीवों की रक्षा और अभिवृद्धि, इसके बारे में हमारे डीपीएसपी में भी दिया हुआ है और इसके बारे में मूल कर्तव्य में भी दिया है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा राज्य की नीति के निदेशक तत्वों का हिस्सा नहीं है? कौन सा जो कथन है वो नीति नीति निदेशक नहीं है? सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक सत्ता, ये तो हिस्सा। कार्यपालिका और न्यायपालिका का पोषण स्तर और जीवन स्तर के उन्नयन हेतु राज्य के कर्तव्य, वैज्ञानिक मनोदशा, स्वभाव, इंसानियत का उन्नयन, अन्वेषण या जिज्ञासा और सुधार की भावना, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे मेरे को डाउट हो रहा है ऑप्शन सी एंड डी में, ऑप्शन सी एंड डी में। देखिए पोषण स्तर मतलब ये बोला गया है कि भारत को कुपोषण से मुक्त कराया जाए, पोषण स्तर और जीवन स्तर के जो जीवन का स्तर है उसको बढ़ाया जाए, ठीक है ना। तो ये तो हमारा पार्ट है डीपीएसपी का। अब अगर ये तीनों करेक्ट है तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, ठीक। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं जो हमारा है 118, हिंद स्वराज का लेखक इसमें कौन सा? महात्मा गांधी। पता है बौद्ध, बौद्ध ग्रंथ मज्झिम निकाय किस भाषा, याद रखिएगा जो बौद्ध ग्रंथ का मज्झिम निकाय है किस भाषा में है, वो पाली भाषा में है। बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में है, ठीक। भारत और अमेरिका की संघीय व्यवस्थाएं निम्नलिखित में से किस पहलू के सिवाय अन्य सभी में भिन्न, मतलब समानता। भारत और अमेरिका के जो संघीय व्यवस्था है, जो यूनियनिज्म है, जो फेडरलिज्म है, वो किस, वो कौन सा एक पहलू है जिसमें समान है, बाकी हर तर, हर तरीके से भिन्न है, ठीक है ना। दोहरी नागरिकता भारत में नहीं है, न्यायालय की दोहरी प्रणाली भारत में नहीं, ठीक है ना। तो न्यायालय, न्यायालय की दोहर, दोहरी प्रणाली, दोहरी सरकार, देखिए एक ही चीज़ सेम है भारत के और भारत और अमेरिका के संघीय व्यवस्था में, यहाँ पे दिए गए पॉइंट में एक ही सेम है, वो क्या है, दोहरी सरकार, ठीक है ना। भारत में भी दो, दो, दोहरी सरकार, दोहरी सरकार मतलब एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है ना। बाकी न्यायालय की दोहरी, न्यायालयों की दोहरी प्रणाली ये तो भिन्न है, ठीक है ना, क्योंकि ये नहीं है। दोहरी नागरिकता भी भारत में नहीं है, एकल नागरिकता है। उच्च सदन राज्यसभा में राज्य का प्रतिनिधित्व ऐसा भी नहीं है, ठीक। केवल एक ही चीज़ है, दोहरी सरकार। दोहरी सरकार हमारे भारत में भी और अमेरिका में भी फॉलो होती है। चलिए 121 पे चलते हैं। भारत के राष्ट्रपति की यह शक्ति कि वह किसी मामले को मंत्री परिषद के पास पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, संविधान के किस संशोधन द्वारा सम्मिलित किया गया है? भारत के राष्ट्रपति की वह शक्ति वह किसी मामले को मंत्री परिषद के पास पुनर्विचार वापस भेज सकते हैं, संविधान के किस सम्मिलित देखिए इसका आंसर आप ऑलरेडी काफ़ी इजीली तरीके से कर सकते हैं। ये कौन सा संशोधन के तहत किया गया था? ये 44 अमेंडमेंट के थ्रू किया गया था, ठीक है ना। इसका जो राइट आंसर है क्या हो जाएगा, फोर्थ अमेंडमेंट। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो फ्रेंड्स आप गूगल कर लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं अभी एक्सप्लेन करने लगूंगा ना तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और बहुत टाइम लगेगा इसको सॉल्व करने में। बहुत सारे अभी देखिए 27 पेज हैं, अभी हम केवल ट्वेल्व, 12 पेज तक ही पहुँचे हैं, ठीक है ना। देखिए फ्रेंड्स मैं इस वीडियो को ज़्यादा लंबा तो नहीं खींचूंगा। अभी कितना हो गया है, कितने मिनट का ये वीडियो है, अभी ऑलरेडी 58 मिनट का हो गया है तो मे बी डेढ़ घंटे के आसपास मैं इसको बनाऊंगा। उसके बाद जितने भी क्वेश्चन बचेंगे तो आप खुद से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है ना। एक्चुअली क्या है, ये पॉलिटी के क्वेश्चन है तो आप इजीली गूगल करके अगर आपको आंसर फाइंड फाइंड करने में प्रॉब्लम होगी तो आप गूगल फाइंड कर ली कर सकते हैं, ठीक है ना। ईजी रहता है, हिस्ट्री में थोड़ा प्रॉब्लम होती है। वन ट्वेंटी टू में, वन ट्वेंटी टू में अशोक मेहता समिति निम्नलिखित में किस निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर सिफारिश देने के लिए गठित की गई? तो याद रखिएगा जो अशोक मेहता समिति से रिलेटेड थी पंचायती राज व्यवस्था, आपको पता होगा ही, सिंपल क्वेश्चन है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में लगभग कितने प्रतिशत घरों में भी अभी खाना पकाने के लिए जलाऊ लकड़ी का प्रयोग होता है, ठीक है ना। तो कितने प्रतिशत घरों में जलाऊ लकड़ी का प्रयोग होता है? फिफ्टी परसेंट घरों में, ऐसा बोला गया 2011 की जनगणना के अनुसार कि आज भी भारत में पचास प्रतिशत से अधिक घरों में खाना पकाने के लिए जलाऊ लकड़ी का प्रयोग होता है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत में निर्वाचन का अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण किसके किसमें निहित है? किसमें नहीं थे? निर्वाचन आयोग में नहीं। भारत के संविधान की निम्नलिखित उपबंध बंधों में से कौन, देखिए जो हमारे 18, 17 और 16 के पेपर हो थोड़ा कंपेरेटिवली सॉरी कम जो के कंपैरिजन में हमारे ट्वेंटी ट्वेंटी वन के कंपैरिजन में थोड़ा इजी है, ठीक है ना। तो अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के पेपर है वो थोड़ा हायर लेवल के हैं, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न पे चलते हैं वन फोर्टी पे। भारत के संविधान के निम्नलिखित उपबंध में कौन सा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास से प्रभावी हुआ है, ठीक है ना। मतलब कौन सा ऐसा इसमें जो भी लिखा हुआ है, जो भी कथन है उसमें कौन सा कथन है तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से ही प्रभावित प्रभावी हो गया था, ठीक है ना, प्रभावी हो गया था। तो देखिए नागरिकता, जो नागरिकता की बात थी वो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास से ही प्रभावित हो गया, तो इसका राइट आंसर हो ओ सॉरी फ्रेंड्स, नागरिकता और निर्वाचन, चुनाव और नागरिकता दोनों, ठीक है ना, क्योंकि उसके बाद ही भारत में चुनाव हो पाए थे, ठीक है ना। याद रखिए आपात उपबंध तो बाद में आया है, न्यायाधीशों की नियुक्ति सब बाद में आया, निर्वाचन और नागरिक यह संविधान के निर्माण के साथ ही लागू हो गया था। तो option B is the correct answer for this question. Geography का क्वेश्चन है इसलिए उसको छोड़ेंगे। चलिए फोर पे चलते हैं। क्षेत्रीय संगठनों संस्थानों में भारत की स्थिति के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा एक सही नहीं है? तो संघाई सहयोग संगठन संस्थापक सदस्य, संघाई सहयोग संगठन में भारत संस्थापक सदस्य था, ये गलत है। संघाई सहयोग संगठन का स्थापना भारत ने नहीं की थी, ठीक है ना, भारत इसका संस्थापक सदस्य नहीं था। तो हमारा पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है, आंसर मिल गया। लेकिन अब बाकी पढ़ेंगे, हम बाकी पढ़ेंगे जानकारी के लिए। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग सदस्य, आर्थिक सहयोग सहयोग ए एफ़ ई प्रेक्षक सदस्य हो सकता है, पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन सदस्य है, एशिया अवसंरचना निवेश बैंक के ए आई बी संस्थापक सदस्य। याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो भारत है ए आई आई बी का संस्थापक सदस्य, ठीक है। तो जो राइट आंसर है ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर होगा। अब 55 पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 55 पे। प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम सत्र के प्रारंभ में होने वाले राष्ट्रपति के अभिभाषण से भारत के संविधान का निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद संबंधित है, ठीक है ना। मतलब किस आर्टिकल के तहत जो हमारा राष्ट्रपति है वो संसद के पहले सदन का, ठीक है ना, पहले सदन में भाषण देता है। तो ये कौन से अनुच्छेद में बोला गया है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा ये हमारे अनुच्छेद 87 में, याद रख लीजिए 87, 87, 87, ठीक है ना। इसी अनुच्छेद के तहत जो हमारा राष्ट्रपति होता है वो संसद के पहले सदन में भाषण देता है, ठीक है ना, अनुच्छेद 87। चलिए इस तरीके से आप याद रखिए कि एट प्लस सेवन को आप ऐड करोगे तो फिफ्टीन होगा, ठीक है ना, फिफ्टीन पंद्रह, ठीक है ना। तो ये राष्ट्रपति से रिलेटेड है, ठीक है ना, याद रखिएगा फिफ्टीन राष्ट्रपति से रिलेटेड है। एक्चुअली क्या है, आप अगर दिल्ली गए हो, मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, अगर आप दिल्ली गए हो तो दिल्ली में अगर आप किसी बस से, डी आर टी एस मतलब नेशनल जो बसें हैं जो दिल्ली सरकार द्वारा रन की जाती हैं, उसमें अगर आप पंद्रह रुपये का टिकट लेते हैं, ठीक है ना, पंद्रह रुपये का टिकट लेते हैं तो पूरा दिल्ली में आप कहीं भी घूम सकते हैं, ठीक है, जहाँ तक वो बस जाती है, जहाँ तक वो बस का रूट है, उस पंद्रह रुपये के टिकट के द्वारा आप कहीं भी जा सकते हो, ठीक है। तो याद रखिएगा। तो उसी तरीके से आप ध्यान रखिए, ध्यान रखिए कि एट और सेवन दोनों को ऐड करने पे क्या हो रहा है, पंद्रह हो रहा है, ठीक है ना। और पंद्रह हो रहा है तो मतलब आप पूरे शहर में घूम सकते हो, मतलब एक आपको पावरफुल अथॉरिटी मिल, तो पावरफुल अथॉरिटी भारत में किसको मिल सकती है, राष्ट्रपति। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा, इसके अलावा आपके पास कोई बेहतर टेक्निक हो तो आप याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। मेरे हिसाब से तो यही टेक्निक अच्छी है। पंद्रह है ना, आठ से एट, सेवन से एट और सेवन अनुच्छेद हो जाएगा एट्टी सेवन। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत के संविधान का निम्नलिखित में कौन सा संशोधन स्थानीय शासन निकायों का नियतकालिक निर्वाचन चुनाव करवाना अनिवार्य बनाता है, ठीक है ना। कौन सा संशोधन है जो स्थानीय निकायों का चुनाव करवाना अनिवार्य बनाता है? काफ़ी सिंपल है, इसका जो राइट है तिहत्तरवां संशोधन। स्थानीय निकाय क्या हो गया, मतलब हमारे जो पंचायत है, हमारे जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, उनका चुनाव होना, ये सब किसके संशोधन के अंतर्गत, तिहत्तरवें संशोधन के अंतर्गत। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के अधीन संविधान में मूल कर्तव्यों का समावेश निम्नलिखित में से किस समिति की संस्तुति पर किया गया था? स्वर्ण सिंह समिति, सबको पता है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नंबर 58, निम्नलिखित में कौन सा एक विधेयक को धन विधेयक के रूप में प्रमाणित करता है? मतलब धन विधेयक है, ये कौन प्रमाणित करेगा? राज्यसभा का सभापति नहीं, लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का अध्यक्ष भी धन विधेयक को प्रमाणित करता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, ठीक है ना।
वित्त मंत्री, राष्ट्रपति। देखिए आपका जो विधेयक आप लाए हो, आप जो पार्लियामेंट में विधेयक लाए हो, वो धन विधेयक है या नहीं, ये कौन आइडेंटिफाई करता है, ये कौन प्रमाणित करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष, याद रखिएगा। चलिए 59 आपको पता भी होगा, काफ़ी सिंपल था। परमादेश रिट के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? पहले, इसके पहले वीडियो में मैंने आपको रिट पहचानने का सबसे बेहतर तरीका बताया था, ठीक है ना। तो उस तरीके से हम इसको, अब मैं बार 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 बताऊंगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। देखिए रिट भी रिट होती है परमादेश, परमादेश मतलब परम आदेश, परमादेश मीन्स परम आदेश, मतलब इस आदेश को आपको फॉलो ही करना है, ठीक है ना। तो परमादेश किसके द्वारा दिया जाएगा? परमादेश जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसके द्वारा, जो लोअर कोर्ट है, लोअर संस्था है, जो लोअर पब्लिक संस्था है, उसको दिया जा सकता है, ठीक है ना। अब देखते हैं ये कौन सा ऑप्शन इसके, तो परमादेश सरकार के विरुद्ध होता है, परमादेश निरंतर न्याय अवर न्यायालयों तथा अधिकरणों के विरुद्ध होता है, परमादेश व्यक्तियों के विरुद्ध उन मामलों में होता है जहां पर उन्हें एक उन्हें जहां उन पर एक लोक कर्तव्य अधिरोपित किया गया हो, ठीक है ना। तो देखिए परमादेश कहाँ पे यूज, मैं आपको इसका एक्सप्लेन बताता हूँ। मैंने आपको बताया परमादेश, परमादेश, परमादेश मतलब जैसे कोई भी सरकारी बॉडी है, कोई भी न्यायालय है, ठीक है ना, कोई भी न्यायालय है, कोई भी सरकारी बॉडी है, न्यायालय पे नहीं लेकिन हम सरकारी बॉडी पे चलते हैं। तो परमादेश मतलब एक परम आदेश, हमारा जो कोर्ट होगा एक परम आदेश पास कर देगा, सरकार के विरुद्ध कर सकता है, ठीक है, कि हम आदेश देते हैं कि ऐसा होना चाहिए तो सरकार के विरुद्ध भी हो सकता है। परमादेश निम्नतम अवर न्यायालय तथा अधिकरणों, जैसे आपका कोई लोअर कोर्ट है, ठीक है ना, कुछ कोई मतलब उसने कोई केस रोक के रखा है, उसमें सुनवाई नहीं हो रही है, तो सुप्रीम कोर्ट हमारा परमा आदेश दे सकता है कि ये कार्रवाई आप जल्दी से जल्दी कंप्लीट करिए। ये भी करेक्ट है, ठीक है ना, ये भी करेक्ट है। परमादेश, अब जैसे मान लीजिए कोई लोक सेवा व्यक्ति, कोई लोक सेवा अधिकारी है, वो अपना काम नहीं कर रहा, तो उस कंडीशन में भी अब हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है परिमा परमादेश देता है, ठीक है ना, परमादेश देता है। याद रखिए इसके तीनों ऑप्शन है वो क्या है, करेक्ट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, मजा आ गया। सिक्सटी पे चलते हैं। भारत के संविधान का निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद या प्रावधान करता है कि राज्य भारत के राज्य क्षेत्र के किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा, ठीक है ना। भारत के संविधान का निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद या प्रावधान करता है कि राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी विधि को विधि के समक्ष समता व विधियों के समान संरक्षण से <clears throat> वंचित नहीं करेगा? तो ये बात किस आर्टिकल में की गई है फ्रेंड्स? काफ़ी सिंपल है, अगर आपने आर्टिकल पढ़ा होगा। Right answer is option A, अनुच्छेद 14 में बात की गई। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं।
डी के बसु बनाम पश्चिम बंगाल राज्य केस के निर्णय के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है ना, क्या हमारा क्वेश्चन है कि डी के बसु बनाम पश्चिम बंगाल राज्य केस के निर्णय के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी डीप लेवल में जाके पूछा गया है, नाइनटीन नाइन्टी सेवन की घटना से पूछा गया है, ठीक है। देखते हैं इसका आंसर। चलिए मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। ये केस किससे रिलेटेड था कि इसमें सरकारी परियोजनाओं में भूमि से विस्थापन के मामले में मुआवजा प्रदान किया जाने से रिलेटेड था, ठीक है ना। तो डी के डी के बसु बनाम पश्चिम बंगाल का जो केस था, सरकारी परियोजनाओं में भूमि से विस्थापन, जैसे मान लीजिए कोई सरकारी योजना के तहत बांध का निर्माण या पुल का निर्माण या किसी छोटी नहर का निर्माण हो रहा है, तो भूमि भूमि में विस्थापन जो हो रहा है उसके लिए मुआवजा देने के से रिलेटेड था, ठीक है ना, याद रखिएगा। सिक्सटी टू भारत के राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के निर्वाचन के को ध्यान में रखना है आपको, ठीक है ना। चलिए, भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन ऐसे निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है इसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य तथा राज्यों की विधानसभाओं तथा परिषदों के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं, ठीक है ना। पहला स्टेटमेंट। अब देखते हैं अगला स्टेटमेंट। अब देखिए मैं आपको यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूँ कि देखिए जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है, राष्ट्रपति के चुनाव में संसद के दोनों सदस्य मतलब लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य तो शामिल होंगे, इसके अलावा राज्य के विधानसभाओं के सदस्य शामिल होंगे, लेकिन विधान परिषद के सदस्य, विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होते। ध्यान रखिएगा, विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होते, विधानसभा के सदस्य शामिल रहेंगे आपके, ठीक है ना। जो जैसे हमारे विधायक शामिल रहेंगे, हमारे आपके लोकसभा के सदस्य रहेंगे, हमारे एमएलए शामिल रहेंगे और हमारे राज्यसभा के मेंबर शामिल रहेंगे, लेकिन विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं राष्ट्रपति के। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है। तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव है, उपराष्ट्रपति के चुनाव में विधानसभा के जो मेंबर है, जो हमारे विधायक हैं, वो शामिल नहीं होते, तो ये संसद के दोनों सदनों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन केवल टू करेक्ट है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option B is the correct answer for this question. चलिए अब चलते हैं एक्चुअली क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के अब किसी अंग्रेज लेखक द्वारा जीते जाने की संभावना नहीं है। बुकर बुकर प्राइज फाउंडेशन ने घोषणा की कि मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार को 2016 के पश्चात से अनूदित कथा साहित्य के लिए एक पुरस्कार के रूप में विकसित किया जाना था।
ये केवल कथन दिया है लेकिन इसका आगे कुछ दिया ही नहीं है, तो इसको हमें लीव कर देंगे, ठीक है ना। चलिए अगले एट नंबर से स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं, मतलब रॉन्ग स्टेटमेंट हमें फाइंड करना है, ठीक है ना। चलिए तो देखते हैं, यह एक समाज कल्याण योजना है जो बीपीएल परिवारों को एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध करवाने के लिए है, करेक्ट है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। बी, इस योजना को वर्ष 2015 में प्रारंभ किया गया था, ये गलत है। उज्ज्वला योजना को, उज्ज्वला योजना को 2015 में प्रारंभ किया गया था, याद कब प्रारंभ किया गया था आप नेट में सर्च करिए, नेट में सर्च करेंगे तो अभी आपको इसका एक, अभी मैंने नेट में सर्च किया था तो इसका देखिए एक इन्फो आपको मिलेगा, करंट में इसका जो टारगेट कितना अचीव हो गया है, कितने लोगों को वितरित किया जा चुका है, ये सब इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो आप ज़रूर नेट में सर्च करिए, ठीक है ना, इसको अभी नहीं बताऊंगा, इसीलिए मैं आपको, चलिए अगले ऑप्शन पे चलते हैं। इस योजना के अधीन सरकार ने पाँच करोड़ एलपीजी कनेक्शन का लक्ष्य नियत किया था, ये करेक्ट है, करेक्ट है। इस योजना का उद्देश्य रसोई का स्वच्छ ईंधन उपलब्ध करवाकर महिलाओं एवं बच्चों को स्वास्थ्य की सुरक्षा करना, तो ये भी करेक्ट है। ए सी डी करेक्ट है, option B is the wrong answer. भारतीय सर्वेक्षण विभाग के दो सौ पचासवें वार्षिकोत्सव पर निम्नलिखित में से किस पोर्टल की शुरुआत की गई थी? तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग के दो सौ पचासवें वार्षिकोत्सव पर जो हमारा पोर्टल शुरू किया गया था वो कौन सा पोर्टल था? वो था नक्शे, ठीक है ना, याद रखिएगा। करंट का रिलेटेड क्वेश्चन था, फिर भी हमने इसको सॉल्व कर दिया। ट्रांसपेरेंसी, हाँ ये इंपॉर्टेंट है question number ten. Transparency International द्वारा जारी किए गए भ्रष्टाचार प्रत्यक्षण सूचकांक 2016 में निम्नलिखित में से किस देश को न्यूनतम भ्रष्ट देश का दर्जा दिया गया है? देखिए याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारा जो पेपर है 2017 का है, क्वेश्चन पूछा गया है 2016 के। तो अगर आप करंट अफेयर पढ़ रहे हैं तो भले ही भले ही आप दो तीन महीने का करंट अफेयर छोड़ दीजिए, लेकिन पुराना करंट अफेयर जरूर पढ़िएगा, ठीक है ना। तो इस देश को न्यूनतम भ्रष्ट देश का दर्जा दिया गया था, तो ये देखिए इसमें हो सकता है या तो आपका डेनमार्क हो गया तो स्वीडन, या तो आपका नॉर्वे हो गया या तो स्वीडन हो गया तो डेनमार्क, तीनों देशों में आपको डिसाइड करना है। तो जिसका राइट आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, तो जो राइट आंसर है डेनमार्क को, ठीक है ना, 2016 के अनुसार। अभी इसका एक रिपोर्ट है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का रिपोर्ट, शायद उसमें नॉर्वे फर्स्ट प्लेस पे है, ठीक है ना। तो आप देखिएगा, देखिएगा जरूर फ्रेंड्स, लीव मत करिएगा, क्योंकि देखिए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए अगर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने लगूंगा तो फिर काफ़ी टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं अभी लीव कर रहा हूँ। हाँ फ्रेंड्स, और कुछ कॉमरेड्स बोल रहे हैं कि आप मार्च के बाद, मतलब मार्च के बाद अप्रैल मई जून, अप्रैल मई जून के लिए भी एक हैंडमेड नोट्स तैयार करिए करंट अफेयर्स के लिए। मैं कॉमरेड्स बताना चाहूँगा, मैंने जो नोट्स तैयार किया है वो अक्टूबर से कब तक के लिए था, मार्च तक के लिए था, ठीक है ना।
और काफ़ी टाइम वेस्ट होता है फ्रेंड्स ये नोट्स तैयार करने में। तो देखिए अगर टाइम मिलेगा तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं तैयार करूँ अप्रैल या मई। तो देखिए जून तो उतना रेलिवेंट मेरे को नहीं लगता, अगर आपको लगता है तो अप्रैल मई जून तक मैं कर दूंगा, ठीक है ना। जुलाई अगस्त मैं नहीं कर पाऊँगा, तो अगर टाइम बचेगा तो मैं कोशिश करूँगा कि अब एक्चुअली टाइम बहुत कम बचा हुआ है, ठीक है ना, तो मुश्किल लगता है कि, लेकिन अगर अगर टाइम मिला मेरे को, एक्चुअली क्या फ्रेंड्स मैं अभी जॉब करता हूँ, ठीक है ना, मेरे पास उतना टाइम रहता नहीं, आठ नौ घंटे मुझे काम करना पड़ता है, उसके बाद जो भी टाइम मिलता है तो मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। तो अगर देखें टाइम मिलेगा तो फिर बनाएंगे, ठीक, नहीं मिलेगा तो फिर कोई बात नहीं, नहीं मिलेगा तो फिर एग्ज़ाम के बाद बनाएंगे, क्योंकि अगला एग्ज़ाम आने वाला है हमारा, एग्ज़ाम तो होते रहते हैं। चलिए, केंद्रीय सतर्कता आयोग सेंट्रल विजिलेंस कमीशन किस किसकी संतुष्टि पर गठित किया गया था? अगेन पूछा गया, संस्थानम समिति, ठीक है ना। ये देखिए क्वेश्चन रिपीट हुआ है। भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची में किस नौवीं अनुसूची किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी, ठीक है ना। तो ध्यान ध्यान रखिए जो फ्रेंड्स नाइन्थ शेड्यूल जोड़ा, पहले आप मेरे को बताइए कि नाइन्थ शेड्यूल में क्या बात की गई है, भारत के संविधान के नाइन्थ शेड्यूल में क्या बात की गई, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर बताने की इच्छा हो, ठीक है ना। अभी देखिए कौन से संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, तो वो भारत का पहला संशोधन था, ठीक है। पहले संशोधन में, पहले संशोधन के द्वारा नाइन्थ शेड्यूल में जोड़ा गया था, ठीक है ना। नाइन्थ शेड्यूल में, नाइन्थ शेड्यूल में सॉरी नाइन्थ शेड्यूल जोड़ा गया था, ठीक है ना। नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, ध्यान रखिए। अभी तो नहीं बताऊंगा, अभी मैं नहीं बताऊंगा, नहीं तो आप सर्च नहीं करोगे, ठीक है ना। चलिए थर्टीन, भारत के उच्चतम न्यायालय में निम्नलिखित में से किस एक किस एक बाद में पिछड़े वर्ग के बीच क्रीमी लेयर के मुद्दे पर चर्चा की गई, ठीक है ना। तो भारत के उच्चतम न्यायालय में निम्नलिखित में से किसके बाद पिछड़े वर्ग के क्रीमी लेयर के मुद्दे पर चर्चा की गई, तो कौन से केस के बाद क्रीमी लेयर के मुद्दे पर चर्चा की गई, और अभी भी क्रीमी लेयर का जो मुद्दा है काफ़ी न्यूज़ में है, तो मे भी चांस हो सकता है कि इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, इंदिरा साहनी बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसी के बाद इंदिरा साहनी बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के बाद क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर हमारे, क्रीमी लेयर, सॉरी, जो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट था वो, आ, वो पिक्चर में आया था, ठीक है ना। अगले प्रश्न पे चलते हैं, जो हमारा वर्ष 2017 के लिए आ, नोबेल पुरस्कार जरूर रिवाइज कराइए करके जाइएगा। और मैं भी हो सकता है मैं आपके लिए छोटा सा वीडियो बनाऊँ नोबेल प्राइज़ के लिए, नोबेल प्राइज़ के रिवीजन के लिए, ठीक है ना। नहीं बना पाता तो मैंने किसी एक वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा है ऑलरेडी, हो सकता है अगर टाइम मिलेगा तो मैं आपको बना दूंगा दस पंद्रह मिनट का वीडियो, ठीक है ना, नोबेल प्राइज़ के लिए, क्योंकि एक क्वेश्चन हो सकता है इससे पूछा जाए। वर्ष 2017 के लिए निम्नलिखित में ये देखेंगे ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं, इसको लीव करेंगे क्योंकि करंट के क्वेश्चन, ठीक है ना। निम्नलिखित विद्वानों विद्वानों में से किसने भारत के संविधान को सीवन रहित जाल के रूप में आधारित किया, ठीक है, सीवन रहित जाल के रूप में अवधारित किया। मतलब किसने ऐसा बोला कि बोला कि भारत का जो संविधान है वो एक सीवन रहित जाल है, ठीक है ना। सीवन, अब सीवन का मतलब तो मेरे को भी नहीं पता, लेकिन ऐसा किसने बोला था ये मेरे को पता है, ये ग्रानविल ऑस्टिन। तो ग्रानविल ऑस्टिन ने बोला था कि जो भारत का संविधान एक सीवन रहित जाल है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? भारत के संविधान का अनुच्छेद पंद्रह भारत के नागरिकों तथा विदेशी दोनों को उपलब्ध है, ठीक है ना। भारत का जो संविधान अनुच्छेद पंद्रह है वो भारत के नागरिकों तथा विदेशियों दोनों को उपलब्ध है। अब देखिए कौन कौन से अधिकार भारत के नागरिकों और विदेशियों को उपलब्ध है, मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है, ठीक है ना। देखिए आर्टिकल 14 है, जो हमारा आर्टिकल 14 है वो भारत के, वो भारत और विदेशियों को भी उपलब्ध है, ठीक है ना। आर्टिकल जो हमारा 14 है, भारत, एक्चुअली क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सही है, मतलब कौन सा कथन सही है हमें ये फाइंड करना है, ठीक है ना। मैंने आपको बताया है कि जो आर्टिकल 14 है वो भारतीयों को भी उपलब्ध है और वो विदेशियों को भी उपलब्ध है। इसके अलावा आर्टिकल 14 के बाद आर्टिकल 21, 23, 24, 25, 26 और कहाँ तक था सर, ठीक सेवन है, 28 तक था ना, 28 तक था। ये सब सारे आर्टिकल 14, उसके बाद 21, 22, ये सब सारे आर्टिकल हमारे विदेशियों को भी उपलब्ध है। लेकिन आर्टिकल 15 क्या है, वो विदेशियों को उपलब्ध नहीं है, तो यह जो हमारा पहला स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है। भारत के संविधान का अनुच्छेद केवल केवल भारत के नागरिकों को, 16 केवल भारत के नागरिकों को उपलब्ध है, तो ये करेक्ट है। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्कीस भारत के राज्य क्षेत्र में भारत के नागरिकों तथा विदेशियों दोनों को समान रूप से उपलब्ध है, तो हमारा थ्री ऑप्शन भी करेक्ट है। तो हमारा टू एंड थ्री दोनों करेक्ट है, इसका राइट आंसर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। भारत के संविधान के अनुच्छेद चौदह के अधीन यथा प्रतिष्ठापित विधि के समक्ष समता तथा विधियों के समान संरक्षण के लाभ निम्नलिखित में से किसे या किन्हें प्राप्त हो सकते हैं? तो भारत में रहने वाले भारतीय नागरिकों को, विदेश में रहने वाले भारतीय नागरिकों को, भारत के राज्य क्षेत्र में अंदर रहने वाले विदेशियों को, भारत में जन्मे सभी नागरिकों, ठीक है ना। तो देखिए भारत के राज्य क्षेत्र के अंदर रहने वाले विदेशी नागरिकों को थ्री होना चाहिए, थ्री करेक्ट है, याद रखिएगा थ्री करेक्ट है। इसके अलावा अगला ऑप्शन देखते हैं, भारत में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को तो होगा ही, ठीक है ना। भारत में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को वन एंड थ्री तो होना चाहिए हमारे ऑप्शन में। अब देखिए हमारे दो ऑप्शन है वन एंड थ्री, बी में है और सी में है, इन्हीं दो के बीच में करना है, ठीक। तो देखिए हो गया हमारा भारत के संविधान के अनुसार भारत में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को अब हमें बी एंड सी में, अब देखिए विदेश में रहने वाले सभी भारतीय विदेश में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को ये अधिकार प्राप्त नहीं होगा कि फंडामेंटल राइट भारत के लिए, ठीक है ना, विदेशी, विदेशियों के लिए नहीं है, मतलब सॉरी भारत में रहने वाले नागरिकों के लिए, क्योंकि भारत का संविधान तो केवल भारत में लागू हो सकता है ना, देश में ये अधिकार, ये अधिकार कैसे सकता है, थोड़ा लॉजिक लगाइएगा। तो जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, option C is the correct answer for this question. Simple था फ्रेंड्स, आप इजीली, अगर आपको नहीं भी पता, थोड़ा थोड़ा पता तभी आप इसको सॉल्व कर लीजिए। चलिए देखते हैं संसद में बजट के पारित होने के विभिन्न चरणों का सही अनुक्रम निम्नलिखित में कौन सा, बजट कौन से अनुक्रम के थ्रू पारित हो रहा है, ठीक है ना। तो देखिए पहले बजट की प्रस्तुति होती है, पहले बजट की प्रस्तुति होती है, उसके बाद उसका समितियों द्वारा जांच किया जाता है, उसके बाद <clears throat> विनियोग विधेयक का पारित होना, ठीक है ना, विनियोग विधेयक पारित होता है, उसके बाद एक वित्तीय विधेयक पारित होता है। तो जो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है ना। पहले क्या होता है बजट की संस्तुति, फिर विभागीय समितियों द्वारा जो उसकी जांच होगी, फिर विनियोग विधेयक का पारित होगा, उसके बाद वित्तीय विधेयक पारित होगा, ठीक है ना। यही इसका करेक्ट करेक्ट ऑर्डर है। 48 पे चलते हैं। निम्नलिखित में किसी एक राज्य की सरकार ने केंद्र राज्य संबंधों के अध्ययन के लिए राजमन्नार समिति की नियुक्ति की थी। तो किस, किस राज्य ने राजमन्नार समिति नियुक्ति की? अब देखिए ये तो पता है कि राजमन्नार है तो साउथ स्टेट का, साउथ ईस्ट स्टेट का कोई राज्य होगा, ठीक है ना। अब देखिए साउथ ईस्ट, साउथ स्टेट के यहाँ पे कितने राज्य हैं, तीन राज्य, तीन राज्य जो साउथ के हैं उन्हें दिया गया, ठीक है ना। लेकिन अब इसमें आइडेंटिफाई आपको आंसर करना है तो आपको इन्फॉर्मेशन होना ही चाहिए, नहीं तो आप इसको नहीं सॉल्व कर पाओगे। तमिलनाडु सरकार ने राजमन्नार राज राजमन्नार समिति नियुक्त की थी, ठीक है ना। चलिए निम्नलिखित में कौन सा धर आयोग 1948 का अधिदेश था? तो जो धर आयोग 1948 था वो किससे रिलेटेड था, याद रखिएगा। सिंपल तो फ्रेंड्स आपने कई बार इसको पढ़ा होगा कि यह संस्तुति राज्यों के पुनर्गठन से रिलेटेड, जो धार आयोग था हमारा राज्यों के पुनर्गठन से रिलेटेड था। सिंपल है क्वेश्चन 49। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सुकन्या समृद्धि स्कीम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? रॉन्ग स्टेटमेंट हमें फाइंड करना है, ठीक। चलिए जिसमें रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड करना रहता है फ्रेंड्स, इस टाइप के क्वेश्चन से हमें बहुत सारी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, इसलिए इसके सारे कथन को हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। दस वर्ष की आयु तक की लड़कियों के माता पिता ही अपनी बेटियों के नाम से खाते खोल सकते हैं, करेक्ट है। इनके अंशदान आयकर अधिनियम की धारा 80 के अधीन कर लाभों के लिए स्वीकार है, है।
इस पर प्राप्त किए गए ब्याज प्रतिवर्ष पंद्रह सौ रुपये तक की छूट है, ठीक है ना। जो इस पर आपको ब्याज मिलता है उस ब्याज पर हर साल पंद्रह पंद्रह सौ रुपये की आपको छूट मिलती है। तो हमें रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड करना है, ठीक है ना। तो इसके बारे में तो मेरे को नहीं पता। अगला देखते हैं, इस खाता में प्रतिवर्ष अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए निवेश किया किए जा सकते हैं। ये हमारा क्या ऑप्शन डी भी करेक्ट है। देखिए ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन बी करेक्ट है, ऑप्शन डी करेक्ट है। ऑप्शन तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी रॉन्ग हो जाएगा। इस तरीके से हमने इसका आंसर आइडेंटिफाई कर लिया। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो ध्यान रखिएगा दस दस वर्ष की आयु तक ही आप अपनी लड़कियों को, लड़कियों के लिए खाता खोल सकते हैं उनके माता पिता। अंशदान कितना होता है, अंशदान को, अंशदान को क्या उसे कर से लाभ मिलता है, तो कर उसे छूट मिलती है, ठीक है ना। इस खाता में प्रतिवर्ष अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए निवेश किए जा सकते हैं, ठीक है ना। चलिए हमारा सिक्सटी वन भी हो गया। अब हमारा अगला क्वेश्चन, भारत में जनजातियों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में पाई जाती है, तो मैंने आपको बताया था थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है ना। अभी हमने करंट अफेयर्स में पढ़ा था। पहला तो हमारा करेक्ट है, ठीक है ना। आगे देखते हैं, सही है, सुन तो सही स्टेटमेंट, तो पहला हमारा करेक्ट है। हमारे हमारे मतलब हमारे ऑप्शन में वन आना चाहिए, तो ए सी एंड डी तो एलिमिनेट कर देंगे। अब देखते हैं, इरु इरुला चेचू और सुमाली जनजातियाँ केरल में पाई जाती हैं, ठीक है ना। इरुला चेचू और सुमाली जनजातियाँ केरल में पाई जाती हैं, तो याद रखिएगा हमारा ये भी करेक्ट है। इरुला चेचू और सुमाली जनजातियाँ केरल में पाई जाती हैं। गार्सिया जनजाति, हाँ ये पता होगा आपको ना फ्रेंड्स, न्यूज़ में भी था कि गार तो गार्सिया जनजाति गोवा में पाई जाती है, ठीक है ना, याद रखिएगा। गड्डी जनजाति जम्मू और कश्मीर था हिमाचल प्रदेश, ना ना ना, जो गड्डी जनजाति जम्मू कश्मीर था हिमाचल प्रदेश, ये ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, फोर रॉन्ग है, ठीक है ना। वन टू थ्री राइट है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वन टू, सॉरी सॉरी कुछ गलती गलती कर दी मैंने। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि वन एंड टू के बारे में मेरे को कंफर्म है, थ्री एंड फोर के बारे में मेरे को थ्री एंड फोर के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, तो अगर आपको आइडिया हो तो आप इसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना। गर्शिया जनजाति क्या गोवा में पाई जाती है? न्यूज़ में तो था शायद, मैंने पढ़ा था लेकिन मेरे को याद नहीं आ रहा है अभी, ठीक है ना। देख लीजिएगा थ्री एंड थ्री एंड फोर में गूगल कर करके आप इसको पता कर सकते हैं, कोई इसमें बहुत। हम आगे से स्टार्ट करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, है ना, अभी एक घंटे ट्वेंटी फाइव मिनट के आसपास ये वीडियो हो चुका है, तो कुछ क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद हम्म, मैं वीडियो को बंद कर दूंगा, मतलब वीडियो स्टॉप करूंगा। जितने भी क्वेश्चन बच जाएंगे, थोड़े बहुत ही बचेंगे, मैक्सिमम क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं, पंद्रह पेज हमने सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है ना, पंद्रह पाँच बीस, मतलब उसके बाद भी दस बारह पेज बच जाएंगे। तो अभी हम बीस पेज तक आज सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। जो भी क्वेश्चन बच जाएंगे तो आप खुद से करिएगा, अगर नहीं होगा तो उससे कर सकते हैं फ्रेंड्स, है ना। देखेंगे अभी जितना क्वेश्चन हो जाएगा उतना हम सॉल्व करेंगे। सिक्सटी थ्री, जल्दी चलते हैं सिक्सटी थ्री पे। हरियाणा पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत चुनाव लड़ने की पात्रता के लिए पात्रता के लिए किस प्रत्याशी के पास आ, घर पर काम कर रहा एक शौचालय होना चाहिए? तो ये शायद मैंने डिस्कस किया था, है ना, किसी भी, तो ये बात सही है, उसके पास खुद का एक शौचालय होना चाहिए, तो ऑप्शन वन करेक्ट है। इसके अलावा के पास बिजली के मतलब वो बिजली का भुगतान कर रहा हो, ठीक है ना, ये भी होना चाहिए। वो सहकारी मतलब डिफ़ॉल्टर नहीं होना चाहिए। तो देखिए हरियाणा ने ये, हरियाणा में अगर आप पंचायत का चुनाव लड़ना चाहते हो तो आपके पास देखिए घर में एक शौचालय होना चाहिए, आप बिजली का बिल का भुगतान कर रहे हो, आप डिफ़ॉल्टर नहीं हो, ये सब चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन देखिए वो न्यूनतम मैट्रिक का अध्ययन किया हुआ किया हुआ हो, ये निश्चित नहीं था, ये जरूरी नहीं है, ठीक है ना। तो जो राइट आंसर हो, तो जो राइट आंसर हो जाएगा वन टू थ्री, तो option is the correct answer for this question. चलिए चलते हैं सिक्सटी फोर पे। निम्नलिखित आयोगों को उनके गठन की तिथि के आधार पर कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। मैं इसको आपका आंसर बता दे रहा हूँ। सबसे पहले क्या आया था? सबसे पहले आया था देखिए पुंछ पुंछी आयोग तो हमारा लास्ट में आया था, ठीक है, 2000 के आसपास, ठीक है ना, सन 2000 के आसपास आया था। तो पुंछी आयोग जो हमारा ऑप्शन थ्री है, या तो वो लास्ट में होगा या तो वो लास्ट के पहले होगा, ठीक है ना, क्योंकि 2000 के बाद आया था तो लास्ट में होगा, लास्ट के पहले होगा। तो ऐसा एक ही ऑप्शन है जिसमें जो हमारा पुंछी आयोग है वो लास्ट में है, ठीक है ना। ऐसा एक ही ऑप्शन जिसमें हमारा पुंछी आयोग लास्ट में है। तो केवल मुझे केवल ये पता है कि पुंछी आयोग 2008, 2000, दो सन 2000 के बाद आया था और इस इंफॉर्मेशन से मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक। क्वेश्चन कठिन लग रहा था लेकिन इसको सॉल्व कर, कर सकते हैं हम काफ़ी इजीली। सिक्सटी सिक्स पे चलते हैं हम। भारत में पंचायतों के संबंध में निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन हमें फाइंड करना है, ठीक है ना। तो देखते हैं, पंचायत क्षेत्र में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा पंचायत की सीटों को भरा जाता है। सही बात है, प्रत्यक्ष चुनाव होता है प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा पंचायत की क्षेत्रों को भरा जाता है, ये करेक्ट है। अगला ऑप्शन देखते हैं, ग्राम सभा उन व्यक्तियों का एक निकाय है जो पंचायत के क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले किसी ग्राम की निर्वाचक नाम नामावली है, ये भी करेक्ट है। पंचायतें संवैधानिक स्वायत्तता के सिद्धांत पर कार्य करती हैं। संवैधानिक स्वायत्तता पंचायतों को नहीं है, पंचायतें संविधान के बाहर कैसे हो सकती है? संवैधानिक स्वायत्तता मतलब पंचायतें अपना रूल थोड़ी बनाएंगे, ऐसा थोड़ी नहीं, ऐसा नहीं है। राज्य विधानमंडल विधि द्वारा शक्ति और प्राधिकार दे सकती है जिसमें वो कार्य करने में सक्षम। ये पता है वन करेक्ट है, टू करेक्ट है, फोर करेक्ट है, ठीक है ना। वन करेक्ट है, टू करेक्ट है, फोर करेक्ट है, और ऐसा कोई ऑप्शन नहीं जिसमें चारों करेक्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो हमारा जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वन टू एंड फोर। इस देखिए इस तरीके से हमने इजीली इसको आंसर कर लिया। अगले प्रश्न पे चलते हैं सिक्सटी सेवन पे। निम्नलिखित में कौन सा कथन भारतीय परिसंघीय व्यवस्था के संबंध संबंध में सही है, ठीक है ना। इसमें कौन सा कथन है जो भारतीय परिसंघीय व्यवस्था के संबंध में सही कथन हमें फाइंड करना है, ठीक है ना। तो देखते हैं हम्म, क्या है, राज्यसभा में सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व समान है। राज्यसभा में सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व, राज्यों किसी राज्य की सीमाओं में बदलाव के लिए उस राज्य की सहमति आवश्यक नहीं है। देखिए अब ये थोड़ा थोड़ा कॉन्फ्लिक्टेड हो जाएगा। तो मान लीजिए किसी राज्य की आप सीमा में बदलाव करना चाहते हैं तो आप पहले राज्य के पास प्रपोजल भेजते हैं, लेकिन अगर राज्य सहमति नहीं देता, सहमति नहीं देता, कोई जवाब नहीं देता, फिर भी के सेंटर को पूरा पावर है उसकी सीमा में चेंज कर सकता है, ठीक है। भारत में दोहरी नागरिकता नहीं है, ये भी सही, तो टू एंड थ्री तो करेक्ट है, टू एंड थ्री तो करेक्ट है। वन के बारे में मुझे थोड़ा श्योर नहीं, तो देखते हैं। राज्यसभा में सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व समान है, राज्यसभा में सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व समान है। एक्चुअली क्या है फ्रेंड्स, जो राज्यसभा में सभी सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व समान करने की कोशिश की है, कोशिश की गई है, लेकिन क्या है, जो छोटे राज्य हैं, तो मान लीजिए आपके नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं जिसमें सदस्यों की संख्या काफ़ी कम हो जाती है, ठीक है ना। उस कंडीशन में राज्यसभा में अगर ऐसा बोला जाए कि प्रतिनिधित्व समान है, थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी हो सकता है, तो मेरे हिसाब से जिसका राइट आंसर होना चाहिए, राइट आंसर ऑप्शन बी होना चाहिए, ठीक है ना। देख लीजिएगा यहाँ पे ए एंड बी में डाउट हो सकता है आपको, तो आपके अनुसार अगर मैं थोड़ा मैं कोई गलती कर रहा हूँ इस क्वेश्चन के लिए तो आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्तियाँ निम्नलिखित में कौन सी हैं, ठीक है ना। उच्चतम न्यायालय की मतलब हाई सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों के बारे में बात की गई है, ठीक है ना। चलिए, सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों के बारे में बात की गई है, तो एक या एक से अधिक राज्यों तथा भारत सरकार के बीच किसी विवाद की स्थिति में आरंभिक अधिकारिता, आरंभिक अधिकार, देखिए सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को याद रखिएगा, जैसे मान लीजिए एक या एक से अधिक राज्यों के बीच कोई विवाद है, ठीक है ना, एक से अधिक राज्यों के बीच कोई विवाद है, उस कंडीशन में उस विवाद को कौन सॉल्व करेगा, वो विवाद कहाँ जाएगा, वो विवाद सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट का, जब आप सुप्रीम कोर्ट पढ़ोगे तो ये आपको ये पता होगा फ्रेंड्स, ठीक है ना। चलिए, तो ये हमारा ऑप्शन एक राइट है। उच्च न्यायालयों के विरुद्ध अपील सुनने की शक्ति ये भी है। इनके समक्ष आए किसी भी मामले में न्याय करने के लिए डिक्री और आदेश पारित कर सकता है, ये भी करेक्ट है। विधि से संबंधित मामलों में भारत के राष्ट्रपति को सलाह, ये भी करेक्ट है। तो चारों ऑप्शन करेक्ट है। Option A is the correct answer for this question. निम्नलिखित में कौन सा संघ सरकार की राजस्व प्राप्तियों का घटक नहीं है? तो सेंटर को कौन सा घटक है जो उसको कर, कर के रूप में नहीं प्राप्त? तो देखते हैं 69 है ना। तो निगमित कर या प्राप्तियां, लाभांश तथा लाभ, विनिवेश प्राप्तियां।
ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा संघ सरकार की राजस्व प्राप्तियों का घटक नहीं है? विनिवेश प्राप्ति मतलब डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट क्या है? कर का पार्ट नहीं। जब आप डिसइन्वेस्टमेंट करते हो, विनिवेश करते हो, ठीक है ना, विनिवेश करते हो, डिसइन्वेस्टमेंट करते हो, तो डिसइन्वेस्टमेंट से आपको कोई जो आपका डिसइन्वेस्टमेंट वो इनकम टैक्स टैक्स का पार्ट तो नहीं है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option C is the correct answer. चलिए एटी वन पे चलते, शायद ये हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया है ना। अरे ये तो हिस्ट्री का क्वेश्चन है, फिर भी सॉल्व कर लेते हैं फ्रेंड जल्दी से, है ना। आ, सही इसका मतलब सुमेलित करना है, मतलब राइट राइट ऑप्शन चुनना है, सुमेलित करना है, मतलब कौन सी घटना कौन से सन में हुई थी, ठीक है ना। तो देखते हैं, तो आप अगर आपको एक दो भी पता है तो आप इजीली आइडेंटिफाई करो। दांडी मार्च कब हुआ था बताइए, चलिए हम दांडी मार्च की मदद से ही इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। तो दांडी मार्च कब हुआ था? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, दांडी मार्च 1930, 1931 में हुआ था कि 1930 में हुआ था, आप बताइए। एक मिनट, चौरी चौरा घटना 1922 में हुई थी, ये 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 हमें पता है कि चौरी चौरा चौरी चौरा घटना जो 1920 1922 में हुई थी, ठीक है ना। अब देखिए किस ऑप्शन में सी का वन है, केवल एक ही ऐसा ऑप्शन जिसमें सी का वन है, केवल एक इन्फॉर्मेशन आपको पता है, आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था। लेकिन देख लेते हैं, चौरी चौरा घटना 1922 में हुई थी। रोलेट एक्ट कब आया था? रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस के करीब आया था, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है ना। ये हो जाएगा रोलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस। टी गोलमेज सम्मेलन 1931 हो जाएगा, ठीक है ना, टी का टू, और दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस, ठीक है। चलिए, नमक मार्च के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार विचार कीजिए, ठीक है ना। तो नमक मार्च के बारे में पूछा जा रहा है। यूरोपीय जनसंचार माध्यमों द्वारा जानबूझकर नमक मार्च को नज़रअंदाज किया गया था। देखिए क्या हुआ था फ्रेंड, जब दांडी मार्च स्टार्ट में स्टार्ट हुआ था तो यूरोपीय संस्थाओं ने कहा था कि एक फालतू का फालतू की यात्रा, इससे कुछ कोई चेंज होने वाला नहीं है। यूरोपियों ने पहले इसको नज़रअंदाज किया था, ठीक है ना। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है हमें ये फाइंड किया फाइंड करना है। स्टार्टिंग में नज़रअंदाज किया था, याद रखिएगा, उन्होंने पहले इसको नज़रअंदाज किया था, लेकिन बाद में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। जब बाद में जब काफ़ी ज़्यादा लोग इकट्ठा हुए तो बाद में ये उनके लिए इंपॉर्टेंट हो गया था, ठीक है ना। चलिए सही स्टैंड फाइंड करना है। अमेरिकी और यूरोपियन प्रेस द्वारा नमक मार्च को विवरण दिया गया, तो ये फिर करेक्ट है। जैसे ये फेमस होने लगा तो अमेरिकी और यूरोपीय दोनों प्रेस द्वारा इसका विवरण दिया गया। नमक मार्च पहली राष्ट्रवादी गतिविधि राष्ट्रवादी गतिविधि से महिलाओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया, ठीक है ना।
तो देखिए हमारा इस तरीके से ऑप्शन थ्री भी करेक्ट है। एक्चुअली क्या हुआ था, नमक मार्च के दौरान एक महिला थी कमला देवी चट्टोपाध्याय, उनके रिक्वेस्ट पे महात्मा गांधी ने पहली बार महिलाओं, पहली बार ऐसा नहीं था, मतलब महिलाओं को नमक मार्च में काफ़ी भारी मात्रा में सम्मिलित होने के लिए अलाउ किया था, काफ़ी भारी मात्रा में सम्मिलित होने के लिए अलाउ किया था। लेकिन ऐसा बोला जाए कि पहली बार, मतलब पहली बार बड़ी संख्या में, तो ऐसा कहना गलत हो गया, क्योंकि क्योंकि पहली बार, इसके पहले भी जो आंदोलन हुए हैं उसमें भी महिलाओं ने भाग लिया था, ठीक है ना, उसमें महिलाओं ने भाग लिया था। अगर ऐसा बोला जाए कि पहली बार, तो ये पहली बार गलत हो जाएगा, ठीक है ना, गलत आ जाएगा। अभी बोल रहे हैं जब पहला ऑप्शन देखते हैं कि यूरोपीय जनसंचार माध्यमों द्वारा जानबूझकर शुरू में नजरअंदाज किया गया था, लेकिन बाद में इसको इंपॉर्टेंस दी गई, तभी ना बाद में इसको छापा गया, ठीक है ना। तो हमारा देखिए हमारा वेट मिनट फ्रेंड्स, इसको पहले एक बार इरेज करते हैं फिर से पढ़ते हैं, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूँ। चलिए क्या बोला जा रहा है, यूरोपीय जनसं जनसंचार माध्यमों द्वारा जानबूझकर नमक मार्च को नज़रअंदाज किया गया था, तो स्टार्टिंग में किया गया था, बाद में इसे नज़रअंदाज नहीं किया गया, तो ये पार्शियली इनकरेक्ट है, ठीक है ना। ये पार्शियली करेक्ट है लेकिन पार्शियली इनकरेक्ट भी है, तो ये इसे हम सही नहीं लेंगे, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, इसको हम एलिमिनेट करेंगे अभी के लिए, ठीक है ना। चलिए, अमेरिकी और यूरोपीय प्रेस द्वारा नमक मार्च का व्यापक विवरण दिया गया। टू ऑप्शन करेक्ट है, आपको पता होना चाहिए, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट है। इसके बाद नमक मार्च पहली राष्ट्रपति पहली राष्ट्र राष्ट्रवादी गतिविधि जिसमें महिलाओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया। तो कमला देवी चट्टोपाध्याय के बाद आग्रह पे महात्मा गांधी ने अलाउ कर दिया था महिलाओं के बड़ी संख्या में हिस्सा लेने के लिए। पहली राष्ट्र पहली राष्ट्रवादी गतिविधि इसमें अभी मेरे को डाउट है थोड़ा सा, तो इसको भी मार्क करके रखते हैं। नमक मार्च ने ब्रिटेन पर यह प्रभाव छोड़ा कि भारतीयों को और अधिक अधिकार सौंपने की तुरंत आवश्यकता है। तो टू एंड फोर तो कम्प्लीटली करेक्ट है, मेरे को ये पता है। तो क्या कोई ऐसा ऑप्शन जिसमें टू एंड फोर है? नहीं, मतलब हमारा जो थ्री भी होना चाहिए वो करेक्ट होना चाहिए, थ्री भी होना चाहिए करेक्ट हो तो ऑप्शन भी हो जाएगा। इस तरीके से हम इसको, अगर आप किसी ऑप्शन के बारे में करेक्ट नहीं है तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए 83 पे चलते हैं। ब्रिटिश भारत में उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय विधानमंडल के चुनावों में सही उत्तर, मतलब चुनावों के बारे में जो सही स्टेटमेंट है हमें वो बताना है, ठीक है ना। चुनावों के बारे में जो सही स्टेटमेंट है हमें वो बताना है। तो देखिए लगभग 10 से 12 प्रतिशत प्रतिशत जनसंख्या को ही मत देने का अधिकार था, ये करेक्ट है, हमने पढ़ा है, ठीक है ना। इसके अलावा अछूतों को मत देने का अधिकार था, तो ये गलत है। 1937 के चुनाव में जो हमारे अछूत थे, 1937 के चुनाव में जो अछूत थे उनको चुनाव देने का अधिकार, मतलब उनको मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं था, ठीक, उनको मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं था, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। 11 में से 5 प्रांतों में कांग्रेस स्पष्ट बहुमत से विजयी हुई थी, ठीक है ना। 11 में से 5 प्रांतों में कांग्रेस स्पष्ट बहुमत से भी, ये करेक्ट है, ठीक है ना।
ये सेकंड नंबर का रॉन्ग है। मुस्लिम के लिए आरक्षित सीटों में से 80 प्रतिशत से अधिक सीटों पर मुस्लिम नहीं, ये गलत है। तो हमारे पास क्या ऑप्शन बचेगा? वन एंड थ्री, दो गलत है, टू एंड फोर गलत है, तो हमारे पास क्या ऑप्शन बचेगा? One and three the correct, ठीक है ना। तो option C is the correct answer. चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं 84 पे। ब्रिटिश भारत में आर्य समाज के सामाजिक आधार के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ठीक है ना, ब्रिटिश भारत में आर्य समाज के सामाजिक आधार के बारे में कौन सा कथन सही है? यह मुख्यतः पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अवस्थित था। इसने मुख्यतः व्यापारी जातियां समाविष्ट थी या ब्रह्म समाज की तुलना में बहुत अधिक सीमित था। ठीक है ना, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको आर्य समाज के बारे में डीप नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है ना, नॉलेज के लिए सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा बाहर काम हो रहा था शायद। चलिए तो देखिए, जो हमारा आर्य समाज था किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? स्वामी दयानंद सरस्वती सरस्वती, ठीक है ना। तो यह मुख्यतः पंजाब और उत्तर, उत्तरी प्रदेश में स्थित था, ये बात करेक्ट है, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश से स्टार्ट हुआ था। इसके अलावा इसमें मुख्यतः व्यापारी जातियाँ समाविष्ट थी, ये भी सही है, इसमें मुख्यतः व्यापारी जातियाँ समाविष्ट थी। अब यह ब्रह्म समाज की तुलना में बहुत अधिक सीमित था, बहुत अधिक बोल दिया, मतलब ऐसा तो बहुत बहुत अधिक सीमित तो नहीं था भाई, इसका मतलब बहुत अधिक सीमित मतलब तुच्छ था, ऐसा नहीं था, इसका सिग्निफिकेंट रोल था। तो ऑप्शन वन एंड टू को ही हम मानेंगे सही, थ्री को हम गलत कर देंगे, तो जो राइट आंसर हो जाएगा वन एंड टू, ठीक है ना। चलिए अच्छा आउट करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्टी पे चलते हैं जल्दी से। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का केंद्र बिंदु समावेशी विकास था। समावेशी की चुनौतियों के रूप में निम्नलिखित में से किसी माना, किसे माना गया? अब देखिए याद रखिएगा, भारत, भारतीय बारहवीं पंचवर्षीय योजना का केंद्र बिंदु, केंद्र बिंदु क्या था? समावेशी विकास, ठीक है ना। अब समावेशी विकास को चुनौतियों के रूप में किसे माना गया? तो देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी ईजी है, ये काफ़ी ईजी है। गरीबी भी समावेशी विकास के बीच चुनौती थी, सामूहिक असमानता, क्षेत्रीय असंतुलन, बेरोजगारी, चारों ऑप्शन करेक्ट है। Option B is the correct answer. चलिए, साक्षर भारत योजना के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा सही है? साक्षर भारत योजना हमने पहले भी शायद क्वेश्चन सॉल्व किया है, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। यह केंद्र, यह एक केंद्र प्रायोजित, प्रायोजित योजना है जिसे ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ किया था। मैंने आपको बताया भी शायद कि जो साक्षर भारत योजना है वो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के द्वारा, के दौरान आरंभ की गई थी, ठीक है ना। तो हमारा ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है, ठीक है ना, ऑप्शन फर्स्ट हमारा करेक्ट है। अब देखते हैं, यह यो, यह योजना विशेष रूप में महिलाओं और साम, सामान्यतः वंचित समूहों पर लागू होती है। तो महिलाओं और सामान्यतः विशेष रूप से महिलाओं और सामान्यतः वंचित समूहों पर लागू होती है। तो साक्षर योजना तो सभी रूप से लागू होती है, लेकिन महिलाओं वंचित समूह पर तो लागू होती है, तो ये करेक्ट हो जाएगा, वंचित समूह पर लागू होती है। तो अभी हम इसको होल्ड करके रखते हैं। यह योजना दस वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों पर लागू होती है। यह योजना पंचायती राजों और स्थानीय स्वायत्त शासन पर आश्रित है, ठीक है ना। तो ये बात करेक्ट है, यह योजना जो पंचायत, पंचायतों और स्थानीय स्वायत्त शासनों पर आधारित है।
तो याद रखिएगा option one and four correct है, option one and four correct है, ठीक है ना। अब देखिए या तो थ्री भी करेक्ट, ये योजना दस वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों पर लागू होती है, ठीक है ना। तो एक्चुअली क्या जो साक्षर भारत योजना है वो दस वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों पर लागू नहीं होती, ऐसा नहीं है। इसमें क्या बोला गया है कि जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे, ठीक है ना, जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे उनको दस वर्ष से अधिक नहीं, छः से चौदह वर्ष के बीच के बीच, तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री रॉन्ग हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा वन टू एंड फोर। तो यहाँ option C is the correct answer for this question. Actually friends काफ़ी मैं थक चुका हूँ, तो इसलिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन करने में थोड़ा हो सकता है कि उतना क्लियर नहीं हो पा रहा हो, फिर मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि अब इसको ख़त्म करके ही अपन रुकेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो कहाँ तक अपन ने कर लिया है, नाइन्टी वन तक अपन ने कर लिया है, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं नाइन्टी फोर से। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? सही कथन में फाइंड करना था। संघ की कार्यपालिका, कार्यपालक शक्ति राष्ट्रपति में नियुक्त होती है। संघ की कार्यपालक शक्ति राष्ट्रपति में नियुक्त होती है। देखते हैं कार्यपालक, कार्यकारी और कार्यपालक, इंग्लिश में आप पढ़ेंगे तो थोड़ा आपको क्लियर हो जाएगा। देखते हैं अगला ऑप्शन देखते हैं। राष्ट्रपति द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से ही कार्यपालक शक्ति का प्रयोग किया जाएगा। देखिए ये करेक्ट है हमारा, ध्यान रखिएगा। ये जो हमारा राष्ट्रपति द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारियों, नहीं अधिकारी नहीं होते, राष्ट्रपति द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से कार्यपालक शक्ति नहीं, राष्ट्रपति कार्यपालक शक्ति का अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से कैसे उपयोग करेगा, ठीक है ना। संघ की रक्षा सर्वो, रक्षा सेनाओं का सर्वोच्च समाद, समादेश राष्ट्रपति में नियुक्त होता है। ऑप्शन थ्री करेक्ट है, ठीक है ना, ऑप्शन थ्री कंप्लीटली करेक्ट है और ऑप्शन टू रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि देखिए अधिकारियों के, अगर अधिकारियों को बोल दिया गया तो वो तो गलत हो जाएगा ना। अगर आप बोले कि प्रधानमंत्री कोई अधिकारी, तो प्रधानमंत्री कोई अधिकारी थोड़ी है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो संघ की कार्यपालक शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। अब देखिए क्या बोला गया कि संघ की कार्यपालक शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, इसका क्या मतलब है? अगर कार्यकारी बोला जाता, कार्यकारी बोला जाता तब गलत हो जाता, क्योंकि कार्यकारी शक्ति राष्ट्रपति में निहित नहीं है। कार्यपालक मतलब कोई भी कार्य होता है उसमें राज्यपाल का नाम जरूर होता है, कार्य का पालक है, कोई भी कार्य हो रहा है तो उसका देखरेख राष्ट्रपति करेगा। इस तरीके से ऑप्शन वन और थ्री सही है, ठीक है ना। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। टू रॉन्ग है, टू तो टू तो कंप्लीटली रॉन्ग है, ठीक है ना। चलिए नाइन्टी फाइव पे चलते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो 21 से रिलेटेड आपको ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। अनुच्छेद 21 का अतिक्रमण तब होता है जब विचाराधीन कैदियों को अनिश्चित अवधि के लिए न्यायिक हिरासत में निरुद्ध किया जा सके, किया जाता है, ठीक है ना। तो हमारा ये करेक्ट है क्योंकि जो कैदियों से, जो कैदियों का फ्रीडम है उससे रिलेटेड है आर्टिकल 21, ठीक है ना। अब, अब, अब हम अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं फ्रेंड्स, ठीक है ना। चलिए, जीवन का अधिकार, ठीक है, ये भी सही है। अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत जननात्मक चयन करने का किसी महिला का अधिकार व्यक्तिगत स्वतंत्रता का आयाम नहीं है, ये गलत है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता का आयाम है तो ये गलत हो जाएगा, वन एंड टू करेक्ट है, ठीक है ना। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था, आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते थे आंसर। 96 पे चलते हैं। भारत में शिक्षा के अधिकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? शिक्षा के अधिकार के बारे में बात हो रही है, ठीक है ना। तो छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान होना चाहिए, करेक्ट है। आ, पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के प्रावधान की अनिवार्यता है कि विद्यालयों में योग्य शिक्षक और बुनियादी संरचना अवश्य होनी चाहिए, ये भी करेक्ट है, ठीक है ना, याद रखिएगा। विद्यालयों में योग्य और बुनियादी संरचना अवश्य होनी, अवश्य अवश्य होनी चाहिए, सॉरी। आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के आधार पर बिना किसी भेदभाव के गुणवत्ता शिक्षा प्रदान की जानी, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। 97 पे चलते हैं। भारत के संविधान के अनुसार धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड करना है। कुछ लघु संप्रदायों को छोड़कर प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय को अपने धर्म विषयक कार्यों का प्रबंध करने का अधिकार होगा। तो पहला ही स्टेटमेंट पढ़ के आप इसका आंसर दे लेंगे। क्या बोल रहा है? कुछ लघु संप्रदायों को छोड़कर, गलत है। संविधान में स्पेशली रूप से बोला गया किसी हर एक संप्रदाय को, चाहे वो लघु हो, चाहे छोटा हो, चाहे बड़ा हो, अपने धार्मिक कार्यों के प्रबंधन करने की पूर्ण स्वतंत्रता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। Right answer is option A. चलिए 98 पे चलते हैं। अनुच्छेद 22 के अंतर्गत व्यक्तियों की गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? रॉन्ग स्टेटमेंट हमें फाइंड करना है, याद रखिएगा। तो गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को गिरफ्तारी के कारणों से अवगत कराए बिना अभिरक्षा के निरुद्ध नहीं रखा जाएगा, ये करेक्ट है, सही बात है। किसी व्यक्ति को अपनी रुचि के विधि सलाहकार से परामर्श करने और बचाव करने का अधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा, ये भी सही है। गिरफ्तार किए गए तथा अभिरक्षा में निरुद्ध रखे गए प्रत्येक व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी से एक सप्ताह की अवधि में निकटतम नो ट्वेंटी फोर आवर, ये रॉन्ग हो जाएगा। ट्वेंटी फोर की अवधि में हमें उसे मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत करना होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ, ये क्या बोला गया, ऑप्शन डी भी पढ़ लेते हैं। न्यायिक आदेश के अनुसरण में कारागार में रखे गए किसी व्यक्ति को गिरफ्तारी के संरक्षण का अधिकार प्राप्त नहीं होता। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन सी रॉन्ग है, मतलब यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है ना। ये थोड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप ध्यान रखिएगा कि न्यायिक आदेश के अनुसरण, किसी न्यायिक आदेश का अनुसरण करने के लिए अगर किसी को कारागार में रखा गया है तो गिरफ्तारी से संरक्षण अधिकार नहीं प्राप्त होता। ये राइट स्टेटमेंट है, थोड़ा ध्यान रखिए। 99 क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा बौद्धिक संपदा अधिकार बिना किसी पंजीकरण के संरक्षित है? ठीक है, बिना किसी पंजीकरण के संरक्षित है बौद्धिक संपदा अधिकार। ये बौद्धिक संपदा को क्या बोलते हैं मेरे को ये तो नहीं पता।
चलिए इसको लीव करते हैं, ठीक है ना, ये पता नहीं क्या पूछना चाह रहा है, समझ ही नहीं आ। चलिए वन वन सेवन पे चलते हैं। भारत में सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकारों के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? भारत में सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकारों के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? रॉन्ग स्टेटमेंट हमें फाइंड करना है। नागरिकों के हर वर्ग को अपनी भाषा, लिपि अथवा संस्कृत को बनाए रखने का अधिकार है, यह सही है। राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता प्राप्त करने वाले किसी शैक्षिक संस्थान में किसी भी नागरिक को धर्म, प्रजाति या भाषा के आधार पर प्रवेश से वंचित नहीं किया जाएगा, ये भी करेक्ट है। शैक्षिक संस्थानों को सहायता प्रदान करने में राज्य किसी शैक्षिक संस्थान के प्रति इस आधार पर कि वो किसी बहुसंख्यक समुदाय के प्रबंधन के अधीन भेदभाव करेगा, ये गलत है, ये गलत है। यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन। चलिए अगले, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप खुद इसको सॉल्व कर सकते हैं। सो वन वन एट पे चलते हैं। राज्य की नीति के निदेशक तत्वों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? भारत के संविधान के भाग चार में अंतर्विष्ट उप न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, तो ये सही है भाई, नीति निदेशक तत्वों को न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, ये करेक्ट है। देश के शासन में राज्य के नीति के निदेशक तत्व मूलभूत है। देश के शासन में राज्य की नीति के निदेशक तत्व मूलभूत है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको डाउट हो सकता है, लेकिन ये करेक्ट है। देश के शासन में बोला जाए कि भारत के लिए जो भी नियम बनाए जाएंगे उनमें राज्य के नीति निदेशक तत्व मूलभूत है, उनका ध्यान रखा जाएगा, भी करेक्ट है, कंफ्यूज मत होइएगा। राज्य का यह कर्तव्य होगा कि कानून बनाने में निदेशक तत्वों को लागू करे, तो ये भी सही है। अब ये तीनों सही है तो ऑप्शन डी रॉन्ग ही होगा। देख लेते हैं, निदेशक तत्व भारत को विश्व का एक उन्नत, नहीं नहीं, तो ऑप्शन डी रॉन्ग हो जाएगा, option A B and C correct है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं वन वन नाइन पे। वो भारत के उपराष्ट्रपति के कार्यालय के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है ना। उपराष्ट्रपति का कार्यालय बोल रहा है कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों से मिलकर बनने वाले एक निर्वाचन मंडल द्वारा राष्ट्र उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, करेक्ट है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मतलब सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा किया जाता है, ये भी करेक्ट है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। उपराष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के सदन का सदस्य नहीं होगा, ये भी सही है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा और लाभ का कोई पद धारण नहीं करेगा, ये भी करेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे शायद मैंने कोई गलती कर दी है, बी सही है, सी सही है, डी सही है, ए, ए, ए को देखते हैं। संसद के, इसको फिर से पढ़ते हैं शुरू। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों से मिल, मिलकर बनने वाले एक निर्वाचक मंडल द्वारा उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, तो करेक्ट है। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों द्वारा।
नहीं नहीं एक्चुअली बोला कि ध्यान रखिएगा जो उपराष्ट्रपति के चुनाव में, उपराष्ट्रपति के चुनाव में हमारे नॉमिनेटेड मेंबर भी शामिल होते हैं, ठीक है ना। केवल अगर बोल दिया कि केवल निर्वाचित, केवल निर्वाचित सदस्य नहीं होते, उपराष्ट्रपति के चुनाव में हमारे नॉमिनेटेड मेंबर भी शामिल होते हैं, जबकि राष्ट्रपति के चुनाव में नॉमिनेटेड मेंबर शामिल नहीं होते, ध्यान रखिएगा। तो ये ऑप्शन, ऑप्शन ए रॉन्ग हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है ना, क्योंकि अगर आप फर्स्ट इनिशियल रीडिंग में आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे आंसर, ठीक है ना, आपको ध्यान से पढ़ना है, तो ऑप्शन ए इसका रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो right answer is option A. Bharat के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में उठे संदेहों और विवादों के मामलों में जांच और निर्णय निम्नलिखित में किस संवैधानिक प्राधिकरण द्वारा किए जाएंगे? सबसे इजी आंसर है इसका, ठीक है ना, किसके द्वारा किया जाएगा? भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा। चलिए फ्रेंड्स अभी कुछ क्वेश्चन बचे हुए हैं तो आप उसको सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। और देखिए कितने मिनट का वीडियो हो चुका है, ये ये हो चुका है आपका देखिए एक घंटे इक्यावन मिनट का, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब मुझे भी थोड़ा सा काम है तो अब इस वीडियो को मैं रोकना चाहूँगा। और नाइन्टी ट्वेंटी पेज तक मैंने बोला था तो ये मैंने नाइनटीन पेज तक सॉल्व कर दिया है। कुछ क्वेश्चन बचे हैं तो आप खुद सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है ना। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप सॉल्व कर सकते हैं। और चलिए अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, वीडियो अच्छा नहीं लगा है, कोई कमी है तो भी बोल सकते हैं। और ये रिवीजन सीरीज़ का जो हमारा 21 से 14 तक के लिए जो रिवीजन सीरीज़ चल रही थी इंडियन पॉलिटी और हिस्ट्री के लिए, तो उसका ये लास्ट वीडियो होगा। मैंने मैक्सिमम 16 तक के सारे क्वेश्चन कवर किए हैं फ्रेंड्स, ठीक है ना, इंडियन पॉलिटी और हिस्ट्री के लिए। अब टाइम काफ़ी कम बचा है तो अब ये वीडियो मैं सोच रहा हूँ कि अब ये वीडियो हम नहीं लाएंगे। अब आप रिवीजन करिए और जो भी अगर कोई इंपॉर्टेंट वीडियो लगेगा तो मैं उस बीच बीच में लाऊंगा, ठीक है ना, जो भी 3-4 दिन का टाइम बचा है तो देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट, चलिए फ्रेंड्स अभी इस वीडियो को स्टॉप करते हैं। Thank you for watching and stay tune on. Thank you.